हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार सभी लोगों को, बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है आपका सॉल्यूशन चैप्टर में। आज अपना One Shot solution है। चेक कर लो जरा एक बार, मेरी आवाज आ रही है क्या? मैं दिखाई दे रहा हूं आप लोगों को? क्या मेरी आवाज आ रही है? फटाफट से चेक करिए, जल्दी बताइए, क्या दोनों बातें सही हैं? नमस्कार, चेक करो जल्दी फटाफट, फिर स्टार्ट करते हैं अपन। क्लियर है? एकदम क्लियर है? स्टार्ट करें? तैयार हैं सभी लोग? चलो भाई शुरू किया जाए। जैसा कि आपको पता है आज का गोल क्या है, ठीक है। कुछ सिलेक्टेड टॉपिक ही होते हैं इसमें जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, जैसे Vapour Pressure, Raoult's Law हो गया, ठीक है, उसमें एजियोट्रोप का थोड़ा सा टच दे देंगे अपन JEE Main के लिए, और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हो गई, और उसके बाद आपका want of factor and Henry's law, ठीक है। स्टार्ट करें? चलो भाई ध्यान से देखना जरा। Vapour Pressure क्या होता है, डेफिनेशन पढ़ लो क्या है। The pressure exerted by the vapours over the surface of liquid, ठीक है। मेरे पास एक कंटेनर है, उसमें लिक्विड है, ठीक, लिक्विड की वेपर बन रही है, ठीक है, ऊपर से बंद है पूरा कंटेनर, लिक्विड की क्या बन रही है, वेपर बन रही है। अब वो जो वेपर है वो लिक्विड की सरफेस पर कितना प्रेशर लगा रही है उसको Vapour Pressure बोलते हैं, ठीक है। लेकिन यहां एक कंडीशन आपको लिखनी जरूरी है। क्या condition? Rate of evaporation, rate of evaporation बराबर होना चाहिए किसके? रेट ऑफ कंडेंसेशन के। तो उस टाइम पर जो वेपर अपना प्रेशर लगाएंगे किस पर? लिक्विड की सरफेस पर, उसको क्या बोलेंगे बेटा? Vapour Pressure बोलेंगे, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखना, समझना जरा बात को, है ना। <clears throat> मेरे पास ये कंटेनर है, ठीक है, मेरे पास ये कंटेनर है और इसको मैं ऊपर से कर देता हूं बंद, इसको कर दिया बंद ऐसा। तो ये जो लिक्विड है, ध्यान से देखें जरा, ये जो लिक्विड है कौन सा, ये ये लिक्विड है, लिक्विड क्या करेगा, अपनी वेपर बनाएगा। तो इस लिक्विड की वेपर बना देता हूं मैं यहां पर, ये वेपर बन गई। तो अब ये जो वेपर दिख रही है आपको बेटा, ये कितना प्रेशर लगाएंगी किस पर, इसकी सरफेस पर।
ये कितना प्रेशर लगाएँगे इसकी सरफेस पर, इसी को बोलते हैं अपन Vapour Pressure, ठीक है। तो ये जो लिक्विड की वेपर्स बन गई, ये लिक्विड की सरफेस पर कितना प्रेशर लगा रही है, इसको बोलेंगे Vapour Pressure. और लिक्विड से वेपर बनने की जो रेट है, जिसको रेट ऑफ इवेपोरेशन बोल रहे हैं, वो बराबर होना चाहिए किसके, वेपर से लिक्विड बनने की रेट के। क्लियर, एकदम क्लियर है? तो ये कहानी होती है Vapour Pressure. चलें आगे बढ़े, ध्यान से देखिएगा, आगे बढ़ते हैं। Factors Affecting Vapour Pressure समझ लो, दो फैक्टर हम पढ़ते हैं, एक टेम्परेचर और एक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस। अगर टेम्परेचर की कहानी लिखूँगा तो Vapour Pressure is directly proportional to क्या होगा, टेम्परेचर। क्यों? टेम्परेचर बढ़ाओगे लिक्विड को हीट मिलेगी, इवेपोरेशन बढ़ेगा, ज्यादा वेपर बनेगी, ज्यादा Vapour Pressure लगेगा, सीधी सी बात है, है ना। तो Vapour Pressure is directly proportional to क्या होने वाला है बेटा, टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाओगे Vapour Pressure बढ़ेगा। अगर मैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस की बात करूँ, किसके, लिक्विड के आपस के इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, है ना। तो लिक्विड में जो आपस में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स अगर बेटा वो स्ट्रांग हुए, बताओ अगर वो स्ट्रांग हुए तो लिक्विड लिक्विड का अच्छा बॉन्ड है, बढ़िया दोस्ती है, अच्छा बॉन्ड है, तो आसानी से एस्केप नहीं हो पाएँगे, मतलब वेपर आसानी से नहीं बन पाएँगी, और आसानी से वेपर नहीं बन पाएँगी तो Vapour Pressure भी तो कम लगेगा, क्यों, सही है ना। तो Vapour Pressure is inversely proportional to क्या बोलूँगा मैं, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस, आईएमएफ, ठीक है। क्लियर एकदम, फटाफट से देख लो एक बार, ठीक। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो भाई ध्यान से देखिएगा। अब इस पर बेस्ड एक सवाल कर लो, compare Vapour Pressure and boiling point, ठीक है बेटा। जो Vapour Pressure होता है वो बॉइलिंग पॉइंट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये ध्यान रखिएगा। देखो Vapour Pressure टेम्परेचर के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट के इनवर्सली होता है, ठीक है। तो इन चारों में मुझे कंपेयर कराना है, बताओ इन चारों में मुझे कंपेयर कराना है। तो मुझे एक बात आप ध्यान से बताओ, मुझे एक बात आप ध्यान से बताओ, देखकर बताना, ठीक है। इनका बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर आपको याद है, बचपन में याद किया था आपने, क्या था? एचसीएल का सबसे कम, फिर एचबीआर, फिर एचआई और एचएफ में क्या हो जाता है बेटा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जिसकी वजह से ओवरऑल मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है। इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है इसमें, है ना, इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग है बेटा, इंटरमॉलिक्यूलर कौन सी बॉन्डिंग है, एच बॉन्डिंग है। और बॉइलिंग पॉइंट का जो ऑर्डर होगा उसका उल्टा हो जाएगा किसका, Vapour Pressure का। तो क्या आ जाएगा, एचसीएल, एचबीआर, एचआई और सबसे लास्ट में क्या हो जाएगा, एचएफ। क्यों? एचएफ में इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ना, अच्छे से बंधे हुए हैं, आसानी से एस्केप नहीं हो पा रहे हैं लिक्विड के मॉलिक्यूल, वेपर नहीं बना पा रहे हैं आसानी से, तो Vapour Pressure कहां से लगेगा, है ना, मतलब लगेगा कम लगेगा, कम वेपर बनेगी। क्लियर?
क्लियर है एकदम? तो ये कहानी है Vapour Pressure और बॉइलिंग पॉइंट का, इस टाइप से क्वेश्चन आप कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, सेकंड पॉइंट पे चलते हैं इसके, Raoult's Law. Raoult's Law क्या होता है इसके बारे में समझ लो, ठीक है। Raoult's Law बड़ा सिंपल सा है। Vapour Pressure की अगर हम बात करें, ठीक है, Vapour Pressure की अगर हम बात करें तो उससे रिलेटेड ये लॉ होता है। इसके हम दो केस बना रहे हैं, फॉर टू वोलेटाइल लिक्विड। ध्यान से सुनना, अगर मेरे पास दो लिक्विड हैं, ठीक, एक मेरे पास कंटेनर है, इसमें मेरे पास दो लिक्विड हैं, ठीक, दो लिक्विड है मेरे पास और दोनों ही वोलेटाइल हैं। वोलेटाइल का मतलब क्या है? वोलेटाइल का मतलब क्या है? उनकी वेपर बन रही है, ठीक है, उनकी वेपर बन रही है। तो एक लिक्विड ये हो गया, एक ये मान लिया, तो मेरे पास दो लिक्विड हैं इसमें, ठीक। तो इसमें मेरे पास क्या है, लिक्विड है ए और लिक्विड है बी, दो लिक्विड हैं और दोनों वोलेटाइल हैं, बोथ वोलेटाइल। अगर दोनों वोलेटाइल होंगे बेटा तो दोनों की वेपर बनेगी, सही बात है, दोनों की वेपर बनेगी, एकदम सही है, है ना। तो Vapour Pressure दोनों की वजह से आएगा, तो दोनों की वेपर बना दो, तो ये भैया दोनों की वेपर बन गई, ठीक है। तो दोनों वोलेटाइल होने का मतलब क्या है यहां पर, दोनों की वेपर बनना, दोनों की वेपर बन गई, ठीक है। अब ऐसा बोला गया राउल्ट के अकॉर्डिंग कि टोटल Vapour Pressure पीटी जिसको लिख रहे हैं, जिसको हम पीएस भी बोल सकते हैं, वो दोनों के इंडिविजुअल प्रेशर के बराबर होगा, सम के बराबर होगा, ठीक है। तो पीए प्लस पीबी के बराबर कर दिया मैंने, क्या पीएस या फिर पीटी। अब ये क्या क्या है, पीटी या पीएस को हम बोलते हैं total Vapour Pressure, total Vapour Pressure. PA क्या है, Vapour Pressure of A in solution. PB क्या है, Vapour Pressure of B in solution, मतलब जब सॉल्यूशन बन गया तब की बात कर रहे हैं हम, है ना। और, और, और इस पीए को मैं क्या लिख सकता हूं, इधर मैं पीटी लिख रहा हूं इसको, है ना। पीए को लिख सकता हूं पी नॉट एक्स से plus P naught B X B. अब ये क्या क्या है यहां पर ध्यान से देखना, क्या क्या है यहां पर ध्यान से देखना। ये जो पी नॉट ए होता है ये होता है Vapour Pressure of pure A. जब इसको सॉल्यूशन में नहीं डाला था, ये अलग से पड़ा हुआ था जब अकेला, तब उस समय का Vapour Pressure है। पी नॉट बी क्या है, Vapour Pressure of pure B है। एक्स ए क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए है।
मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, और एक्स बी क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ऐसा होता है। और X A plus X B क्या होता है, इसका सम वन होता है, आप जानते हो, ठीक है। फटाफट से बस ये इक्वेशन नोट कर लो, है ना, डायरेक्ट न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन आएगा, आप आसानी से कर सकते हो, ठीक। चलो भाई बहुत बढ़िया। तो अगर Raoult's Law मुझे लगाना है दो वोलेटाइल लिक्विड के लिए, तो दोनों के, दोनों के इंडिविजुअल Vapour Pressure का सम कर दो, बस खत्म, है ना, क्लियर, ठीक है, आगे बढ़े। तो ये ध्यान रखना, इस इक्वेशन की मदद हमें लगेगी, क्लियर। चलो भाई अब ध्यान से देखना, इसका एक डायग्राम भी बनाते हैं अपन, ग्राफ बनाते हैं। कैसे बनाते हैं ग्राफ, ध्यान से समझेंगे। मैं आपको इसका ग्राफ बना के बता रहा हूं, ध्यान से देखना। दोनों एक साथ बनाते हैं अपन, सॉल्वेंट का भी और सॉल्यूट का भी। ध्यान से देखेंगे, मैं इस पॉइंट पर ले रहा हूं एक्स ए वन, अगर एक्स ए वन है तो एक्स बी क्या है, जीरो, और इस तरफ ए का मोल फ्रैक्शन कम होता जा रहा है और इस पॉइंट पर आकर जीरो हो गया। अगर इसका जीरो हो गया तो दूसरे का वन हो गया, क्यों, दोनों का सम तो वन है ना, ठीक है, ये कहानी हो गई। और मैं ऐसा मान लेता हूं क्या, A is more volatile, A is more volatile than B, मैंने ऐसा मान लिया। आप बी को ज्यादा वोलेटाइल मान सकते हो, मैंने ए को मान लिया। इसका मतलब क्या, ए अगर मोर वोलेटाइल है तो पी नॉट ए क्या होगा, ज्यादा होगा किससे, पी नॉट बी से। मोर वोलेटाइल का मतलब मोर वेपर बनना, मोर Vapour Pressure एक्सर्ट होना, ठीक है, ऐसा होता है। तो पी नॉट ए क्या होगा, greater than P naught B. अब मुझे एक बात बताओ, एक्स ए वन और एक्स बी जीरो का क्या अर्थ है यहां पर, क्या मतलब है? एक्स ए वन होने का मतलब है कि सॉल्यूशन में हम बी कंसीडर ही नहीं कर रहे, क्या है पूरा का पूरा ए है। अगर ए है तो यहां पर मैं क्या बनाऊंगा, यहां पर मैं क्या बनाऊंगा, यहां पर मैं क्या बनाऊंगा, प्रेशर ऑफ प्योर ए, क्योंकि हम इस तरफ प्रेशर ले रहे हैं और इस तरफ हमारा मोल फ्रैक्शन चल रहा है ग्राफ में, ठीक है। तो पी नॉट ए यहां बन गया। अब मुझे बात बताओ, एक्स ए अगर वन है, यहां एक्स ए जीरो है, तो प्रेशर यहां सबसे हाईएस्ट होगा, क्यों, एक्स ए वन है। इसके बाद प्रेशर क्या होता जाएगा बेटा, डिक्रीज, और प्रेशर डिक्रीज होता जाएगा, तो इस तरीके से मैं डिक्रीज करते जा रहा हूं। स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है इस तरीके से, क्लियर एकदम। अब मैंने आपसे बोला था कि ए मोर वोलेटाइल है तो पी नॉट ए बड़ा है, इसका मतलब बी नॉट बी क्या है बेटा, छोटा, तो इस वाले से नीचे बना देना पॉइंट, ठीक है। कैसा दिखेगा, कैसा दिखेगा ग्राफ, ऐसा। क्यों, यहां एक्स बी क्या है, जीरो, इधर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, तो एक्स बी यहां क्या आ गया, वन। अब इन दोनों पॉइंट को अपन इस तरीके से जोड़ देते हैं और यहां लिख देते हैं क्या, पीटी।
ये क्या हो गया पीटी, ये क्या हो गया आपका पीए, ये क्या हो गया आपका पीबी। इस तरीके से ग्राफ होता है, ठीक। पीटी इज इक्वल टू क्या था तुम्हारा, P naught A X A plus P naught B X B था ना। अगर तुम यहां एक्स बी जीरो रख दो तो PT is equal to P naught A X A आ जाएगा ना, ठीक है, स्ट्रेट लाइन जैसा ग्राफ जाएगा। क्लियर? तो इस तरीके से ग्राफ बनता है। किसका है ये ग्राफ? ये किसका ग्राफ है? जब दोनों वोलेटाइल होते हैं, दोनों ही वोलेटाइल होते हैं, ठीक है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो ये कहानी है आपकी जब दोनों वोलेटाइल होंगे, मतलब इस केस का ग्राफ है यही वाला, ठीक। अब ध्यान से देखना जरा। अब मैं यहां क्या कर रहा हूं, अब मैं यहां क्या कर रहा हूं, इसको कॉपी कर लूं, ठीक, और इसी में ही एडिट कर देता हूं। यहां मैं केस वन की जगह अब क्या लिख रहा हूं, केस वन की जगह मैं क्या कर दूं, यहां केस टू कर दूं, ठीक। और यहां पर मेरे पास लिक्विड दोनों वोलेटाइल ना हो, सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल हो, मतलब सॉल्यूट क्या हो आपका नॉन वोलेटाइल, मतलब उसकी वेपर नहीं बन रही है। सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल मतलब वेपर नहीं बन रही है, ठीक। केस टू क्या है, when when solute is non volatile. अगर सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल है इसका मतलब क्या है, उसकी वेपर नहीं बन रही है। वेपर नहीं बन रही है इसका मतलब इसके अंदर, इसके अंदर सिर्फ तुम ए ले लो, सिर्फ ए ले लो, ठीक है। कहां पर, वेपर में। ध्यान से देखना जरा, लिक्विड में तो दोनों होंगे। जैसे मैं यहां पर इस तरीके से बना रहा हूं, ठीक, लिक्विड में तो दोनों होंगे, ए भी होगा और बी भी होगा, लेकिन वेपर किसकी बन रही है, सिर्फ और सिर्फ ए की, बी की वेपर नहीं बन रही है। सिर्फ और सिर्फ एक ही कलर यूज कर रहा हूं, मतलब किसी एक की वेपर बन रही है ना। तो मैं इस ग्रीन वालों को सॉल्वेंट मान लेता हूं और येलो वालों को क्या मान लेता हूं, सॉल्यूट, ठीक है। तो यहां मैं क्या लिखूंगा, यहां ए प्लस बी तो है, लेकिन बी यहां पर क्या है, मैंने बी को सॉल्यूट मान लिया, ठीक है, ध्यान रखना, और ए को मैंने सॉल्वेंट मान लिया। इस पूरे चैप्टर में हम बी को सॉल्यूट और ए को सॉल्वेंट मान के चलेंगे, और सॉल्यूट क्या है, नॉन वोलेटाइल। अगर नॉन वोलेटाइल है तो इसकी वेपर नहीं बन रही है, सॉल्वेंट क्या है बेटा, वोलेटाइल। अगर वोलेटाइल है तो वेपर बन रही है, ठीक। यहां क्या चेंज कर दूं मैं बताओ, यहां पर मैं सिर्फ ये कर देता हूं क्या, यहां अगर बी की वेपर नहीं बन रही है इसका मतलब मैं पीबी को क्या कर दूं, जीरो कर दूं ना यहां। भाई वेपर ही नहीं बन रही ना, काय का Vapour Pressure, अरे भाई वेपर ही नहीं बन रही है, काय का Vapour Pressure. तो पीबी क्या कर दूंगा, जीरो। तो यहां क्या हटा दूं मैं, इसको हटा दूं बस, तो पीटी क्या आ जाएगा, पी नॉट ए। देख लो जरा रिलेशन, ठीक है, क्लियर है एकदम। यहां मैंने इसको जीरो कर दिया ना, तो पीटी क्या आ जाएगा, पी नॉट एक्स से। यहां से क्या हटा दूं, ये हटा दूं। लिक्विड में तो सॉल्यूट होगा तो लिक्विड में मोल फ्रैक्शन तो होंगे, ठीक है। यहां मैंने पीबी हटा दिया, ठीक, और लिक्विड में एक्स ए प्लस एक्स बी तो वन होता ही है। तो टोटल Vapour Pressure किसके बराबर हो जाएगा, पीए के बराबर। क्लियर है एकदम? अरे बहुत सिंपल है। पहले तुम्हारे दोनों वोलेटाइल थे, दोनों वेपर बना रहे थे, तो दोनों की वजह से Vapour Pressure लगेगा। अब तुम्हारा बी नॉन वोलेटाइल है, अब तुम्हारा बी नॉन वोलेटाइल है, और अगर नॉन वोलेटाइल है इसका मतलब बी का प्रेशर नहीं होगा, सिर्फ किसका होगा बेटा, ए का प्रेशर होगा। समझ रहे हो? बहुत बढ़िया। तो ये कहानी हो गई केस टू की। इसका ग्राफ बनाएंगे अब हम, ठीक, इसका ग्राफ बनाएंगे, कैसा बनेगा देखना। इसी ग्राफ को कॉपी कर लेते हैं, इसी को एडिट कर लेंगे। आ जाओ जरा इसका ग्राफ बनाओ। यहां पर क्या लिखूंगा, सिर्फ और सिर्फ ए है, तो अब ये कहानी लिखनी नहीं है तुम्हें, ये भी नहीं लिखना पीवी वाला पार्ट, ठीक। यहां से क्या हटा दूं बताओ, यहां से मैं क्या हटा दूं बोलो, यहां से क्या हटा दूं, ये हटा दूं, ये हटा दूं, ठीक है, और ये हटा दूं, क्यों, बी तो अब है ही नहीं ना, बी का प्रेशर नहीं है, बी है लेकिन बी का प्रेशर नहीं है, लिक्विड में ही है बस बी, ठीक। ये हटा दूं, हो गया काम, देखो बन गया ग्राफ। और यही पीए किसके बराबर है, देखो पीटी इज इक्वल टू क्या है यहां पर, पीए ही तो है ये बेटा, तो ये किसके बराबर आ गया, पीटी। तो जब तुम्हारा सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल होता है तो आपको कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट लेना है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है एकदम। चलें आगे बढ़े। शिखा का कहना है why PA is greater than PB. बेटा मैंने माना था ऐसा, ए इज मोर वोलेटाइल, आप बी को मोर वोलेटाइल मान लो, है ना, ठीक। सर केस वन में ग्राफ ज्वाइन क्यों किया लास्ट में, क्योंकि टोटल प्रेशर तो दिखाना पड़ेगा ना पीए पीबी के सम के बराबर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अब। चलो अब हम चलते हैं टाइप ऑफ सॉल्यूशन पर। दो टाइप के सॉल्यूशन होते हैं, आइडियल और नॉन आइडियल। ध्यान से देखना जरा। आइडियल सॉल्यूशन वो होता है, पहला पॉइंट यहां लिख रहा हूं, पहला पॉइंट यहां लिख रहा हूं, ऐसा सॉल्यूशन जो राउल्ट लॉ को ओबे करता है। ध्यान से देखना, जो राउल्ट लॉ फॉलो करता है ना, तो आइडियल सॉल्यूशन क्या हो गया, ओबेज Raoult's Law. जो राउल्ट लॉ को फॉलो करता है वो क्या है, आइडियल। नॉन आइडियल में दो होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो यहां क्या लिखूंगा, does not obey Raoult law.
जो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करता, यहां भी क्या लिखूंगा, does not obey Raoult law, जो राउल्ट लॉ को फॉलो नहीं करता। बेटा एग्जाम में बहुत आसान क्वेश्चन आता है सॉल्यूशन चैप्टर से, आप बना लोगे, है ना, बस एक बार देख लो क्लास। राउल्ट लॉ को फॉलो करता है, ये नहीं करता, ये भी नहीं करता। अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं टोटल ऑब्जर्व्ड प्रेशर वो किसके बराबर होगा, टोटल कैलकुलेटेड प्रेशर के बराबर होगा। तो PT is equal to PA plus PB, मैं ऐसा लिख रहा हूं इसको, ये क्या है कैलकुलेटेड, ये क्या है टोटल प्रेशर लिख सकता हूं ना मैं इसको, पीटी कैलकुलेटेड है और ये पीटी ऑब्जर्व है। तो आइडियल सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन होता है जहां पर ऑब्जर्व्ड प्रेशर एक्सपेरिमेंटल डेटा के अकॉर्डिंग चलें वो कैलकुलेटेड के बराबर आ जाए, ठीक है। तो मैं कुछ अगर इसको ऐसे लिखूं तो ज्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा आपको। देखो मैं ऐसे लिख रहा हूं, पीटी ऑब्जर्व्ड किसके बराबर हो जाए, पीटी कैलकुलेटेड के, और कैलकुलेटेड वाला पीटी कैसे निकाल दो, पीए प्लस पीबी से। अब ज्यादा क्लियर है, है ना, ठीक है। अब यहां ऐसा क्यों होता है, ऑब्जर्व्ड प्रेशर कैलकुलेटेड के बराबर क्यों आता है, ध्यान से सुनना। तीन कंडीशन सोचो। एक कंटेनर जिसमें सिर्फ प्योर ए पड़ा हुआ है, एक कंटेनर जिसमें सिर्फ प्योर बी पड़ा हुआ है, एक कंटेनर जिसमें ए प्लस बी पड़ा हुआ है। तीन कंटेनर सोचना है, ठीक है। एक कंटेनर में प्योर लिक्विड ए है, एक कंटेनर में प्योर लिक्विड बी है, और एक कंटेनर में ए प्लस बी हो गया, सॉल्यूशन बन गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, जो इंटरेक्शन तुम्हारे ए वाले कंटेनर में होंगे, मतलब ए वाले लिक्विड में होंगे और बी वाले लिक्विड में होंगे, वही तुम्हारे सॉल्यूशन में हो जाए इंटरेक्शन, मतलब फोर्सेस के बारे में। जिस टाइप के फोर्स आपके ए और बी में लग रहे हैं वही किसमें लगने लगे, ए बी में लगने लगे, मतलब जब सॉल्यूशन बनाओ तब। तो इंटरेक्शन सेम है तो सेम Vapour Pressure आएगा, है ना, इसलिए PT is equal to PT होता है ऑब्जर्व्ड और कैलकुलेटेड, है ना। तो मैं यहां लिख रहा हूं क्या, third point, intermolecular forces between solvent solvent, A को सॉल्वेंट बोलेंगे, ध्यान रखना, ए हमारा सॉल्वेंट होगा इस पूरे चैप्टर में और बी होगा सॉल्यूट, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। Intermolecular forces between A A, A और ए के बीच में, and B B are equal to A B. सुन लो जरा ध्यान से, जो फोर्स तुम्हारे सॉल्वेंट सॉल्वेंट मॉलिक्यूल में लग रहे थे, सॉल्यूट सॉल्यूट में लग रहे थे, वही सॉल्यूट और सॉल्वेंट में लगे, तभी तो बराबर आएगा, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस सॉल्वेंट सॉल्वेंट के, सॉल्यूट सॉल्यूट के जो हैं वही सॉल्यूट और सॉल्वेंट के हो जाएं। तो ये क्या हो गया आपका Raoult's Law में, सॉरी सॉल्यूशन में आइडियल सॉल्यूशन, Raoult's Law को फॉलो कर रहा है। यहां आ जाओ जरा, इधर देखना, सेकंड पॉइंट इसका क्या बनेगा, पॉजिटिव डेविएशन में क्या होता है, पीटी जो ऑब्जर्व्ड है वो कैलकुलेटेड से ज्यादा आ जाए, पीटी जो ऑब्जर्व्ड है वो कैलकुलेटेड से ज्यादा आ जाए। ऐसा क्यों होगा, ऐसा क्यों होगा बताओ जरा भाई, प्रेशर ज्यादा क्यों ऑब्जर्व होगा, ज्यादा क्यों ऑब्जर्व होगा? जब तुम सॉल्यूशन बना रहे हो उसमें इंटरेक्शन पुअर होंगे तो एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी, ज्यादा वेपर बनेंगी, ज्यादा Vapour Pressure लगेगा। फिर से सुन लो, जो तुम सॉल्यूशन बना रहे हो उसमें फोर्सेस वीक होने चाहिए। अगर उसमें फोर्सेस वीक हैं इसका मतलब एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी, है ना। तो मैं यहां पर ऐसा लिखूंगा, ध्यान से देखो, intermolecular forces between A A and B B are greater than A B. मतलब जो तुम सॉल्यूशन बना रहे हो वहां फोर्स वीक लगने चाहिए, तभी एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी, तभी वेपर बनेंगी, तभी Vapour Pressure ज्यादा लगेगा, ठीक है, इसलिए ऑब्जर्व ज्यादा होता है यहां। इधर क्या बोलोगे, इधर क्या बोलोगे, इधर आ जाओ जरा, यहां दूसरा पॉइंट, पीटी ऑब्जर्व्ड क्या होता है, कम, किससे, पीटी कैलकुलेटेड से। कम Vapour Pressure क्यों ऑब्जर्व होगा बताओ, कम क्यों ऑब्जर्व होगा? जब तुम सॉल्यूशन बना रहे हो उसमें बहुत बेहतरीन बॉन्डिंग हो जाए, एस्केपिंग टेंडेंसी ही कम हो गई, वेपर ही नहीं बन रही या कम बन रही है, तो Vapour Pressure कम लगेगा। इसका मतलब, इसका मतलब इन शॉर्ट मैं क्या बोल सकता हूं, intermolecular forces between A A and B B are lesser than A B. मतलब ए बी में ज्यादा, बहुत सिंपल सी बात है। देखो पहले वाले केस में ए ए बी बी के जो फोर्स हैं वही ए बी के फोर्स हो, तभी बराबर प्रेशर आएगा। सेकंड केस में पॉजिटिव डेविएशन में क्या होगा, Vapour Pressure ज्यादा, सोचो ज्यादा कैसे आएगा, ज्यादा वेपर बने, ज्यादा वेपर कब बनेंगी, कब, किसकी बात करो, सॉल्यूशन की बात करो ना, ज्यादा वेपर सॉल्यूशन में कब बनेंगी, जब ए और बी का इंटरेक्शन पुअर होगा, तभी तो एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी। इधर क्या है, ऑब्जर्व प्रेशर कम हो रहा है, कम वेपर कैसे बनेंगी, कम वेपर कैसे बनेंगी, जब इंटरेक्शन अच्छा हो लिक्विड में, है ना, इंटरेक्शन अच्छा हो लिक्विड में। तो जब लिक्विड में इंटरेक्शन अच्छा होगा तो आसानी से एवेपोरेट नहीं हो पाएगा ना, ठीक है, क्लियर एकदम। तो ये कहानी है, समझ गया बात को। तो ये हो गया प्रेशर से रिलेटेड। फोर्थ पॉइंट लिख रहा हूं मैं यहां पर, fourth point, delta H of the mixture यहां पर जीरो होता है, जो सॉल्यूशन बनता है उसका डेल्टा एच क्या होता है, जीरो आइडियल में। यहां क्या होता है, एंडोथर्मिक होता है ये, delta H mixing greater than zero, और यहां पर डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होती है, लेस देन जीरो। अगर वॉल्यूम की बात करूं, डेल्टा वी मिक्सिंग, क्योंकि यहां फोर्स सेम है ना इसलिए ऐसा हो रहा है, डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो होता है क्योंकि आइडियल सॉल्यूशन में आ रहा है ये, है ना। इधर क्या बोलोगे आप, delta V mixing greater than zero, observed क्या है, ज्यादा होगा। यहां क्या होगा, negative deviation, delta V mixing less than zero. अगर मैं यहां पर दो चीजें और ऐड कर दूं आपके लिए, क्या, डेल्टा एस मिक्सिंग, देखो मिक्सिंग कोई सी भी हो हमेशा एंट्रोपी बढ़ती है, एंट्रोपी ऑन मिक्सिंग इंक्रीजेस, तो सभी में डेल्टा एस मिक्सिंग क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो, ठीक, इस तरीके से, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर ये ऐड कर दूं तो डेल्टा एस मिक्स, मिक्सिंग कोई सी भी हो, चाहे पॉजिटिव डेविएशन हो, चाहे नेगेटिव हो, चाहे आइडियल हो, है ना। अगर डेल्टा जी मिक्सिंग की बात करूं, मिक्सिंग स्पॉन्टेनियस होती है, ध्यान रखना, तो less than zero. Delta G mixing क्या आ जाएगी, less than zero. Delta G mixing कोई सी भी हो, है ना, लेस देन जीरो। इस तरीके से फटाफट से नोट कर लो अगर लिख रहे हो तो, या स्क्रीनशॉट ले लो ना, सबसे बढ़िया, ठीक, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्लियर, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसका हम बनाएंगे ग्राफ, देखो जरा ध्यान से, इसका हम बनाएंगे ग्राफ। आइडियल का तो तुम बना चुके हो, आइडियल का तुम बना चुके हो, ठीक है। एक बार फटाफट से और स्केच कर लेंगे अपन इसको, क्योंकि आइडियल से कंपेयर करना है ना। पॉजिटिव डेविएशन का देखो, नेगेटिव डेविएशन का देखो, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। आइडियल वाले में कैसा बनाया था, इस तरीके से बनाया था अपन ने अभी। अगर मैं ए को मोर वोलेटाइल मान लूं, है ना, अगर मैं ए को मोर वोलेटाइल मान लूं, यहां एक्स ए वन है, ये पी नॉट है, ये अपन बना चुके हैं, बस एक बार फिर से ताकि कंपेयर करा पाए अपन। यहां एक्स ए क्या है, जीरो, तो एक्स बी क्या हो जाएगा, वन, यहां एक्स बी क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो यहां X A one, X A zero, X A one, X A zero, ठीक, एक्स ए वन है तो X B zero, X B one, X B zero, X B बेटा वन। ध्यान से देखना, ये हो गया था, इसमें हमने क्या किया था, इस तरीके से इनको जोड़ दिया था, तो ये पीटी हो गया था। क्लियर, ये आइडियल का है। अब हम आइडियल से ही इसको कंपेयर करा रहे हैं, किसको, पॉजिटिव डेविएशन को। ध्यान से देखना जरा, कैसे कंपेयर कराएंगे। ये तुम्हारा पी नॉट ए हो गया, आइडियल से कंपेयर करा रहे हैं, ठीक है। ये तुम्हारा ओ, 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 ध्यान से देखें, ये तुम्हारा पी नॉट बी हो गया, ठीक। ये आइडियल से कंपेयर कराना है। यहां क्या होता है बताओ, पॉजिटिव डेविएशन में पीटी ऑब्जर्व्ड जो है वो ग्रेटर देन होता है पीटी कैलकुलेटेड से, ठीक। इसका मतलब, इसका मतलब इसका ग्राफ कहां जाएगा बताओ, पीटी का, पीटी का बोलो, पीटी का इससे ऊपर चला जाएगा इस तरीके से, ठीक। और पीए का कैसा जाएगा, इससे ऊपर जाएगा ऐसे। और पीबी का कैसा जाएगा, इससे ऊपर जाएगा ऐसे, इस तरीके से, ठीक। अब मैं आइडियल वाले हटा देता हूं क्योंकि कंपेयर कराने के लिए बनाए थे बस। ऐसा दिखेगा आपको। ये क्या है, पॉजिटिव डेविएशन का, ठीक है। यहां पर पी नॉट बी, यहां पर पी नॉट, ये पॉजिटिव डेविएशन का है। क्यों, ऑब्जर्व प्रेशर तो तभी ज्यादा होगा ना जब पीए भी ज्यादा हो पॉजिटिव का, पीबी भी ज्यादा हो, ठीक है, क्लियर। अब अगर नेगेटिव डेविएशन का बनाऊं तो कैसा बनेगा, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से। नेगेटिव डेविएशन में क्या होगा, ये ग्राफ नीचे से चला जाएगा ऐसा, ठीक। क्यों, टोटल प्रेशर तो कम हो गया ना, अब इस तरीके से दिखेगा अब आपको, आइडियल से नीचे आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, पी नॉट ए, ये क्या हो गया, पी नॉट बी, ऐसा दिखेगा आपको, ठीक है, क्लियर है, ठीक। तो ये आइडियल से कंपेयर कराया तो ऑब्वियसली बात है कि पॉजिटिव डेविएशन में प्रेशर ज्यादा होता है तो ग्राफ ऊपर बनेंगे, नेगेटिव में कम होता है तो नीचे बनेंगे, है ना, ठीक, क्लियर, ये कहानी है। तो पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन की बात करेंगे तो कैसा आएगा, ऐसा आएगा, ठीक है। चलें आगे बढ़े, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो ये कहानी हो गई किसकी, ग्राफ की, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब बेटा इसके कुछ एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने हैं, इसके कुछ एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने हैं। जैसे आइडियल के एग्जाम्पल क्या होते हैं, सेम सेम मॉलिक्यूल, देखो सेम सेम फैमिली, ऐसा बोलो, सेम फैमिली मतलब सेम इंटरेक्शन। जैसे देखना जरा, bromoethane, chloroethane, benzene, toluene, same sound करने वाले, ठीक है, मिथाइल क्लोराइड, इथाइल क्लोराइड, इस टाइप से, इथेन, प्रोपेन, सेम वाले, सेम फैमिली से बिलोंग करने वाले, ठीक है, सेम फैमिली से बिलोंग करने वाले, ये क्या होते हैं, आइडियल। अगर पॉजिटिव डेविएशन की बात करें तो ध्यान से सोचो जरा, पॉजिटिव डेविएशन में क्या करना होता है बताओ जरा, सोच लो एक बार दिमाग में थोड़ा सा। पॉजिटिव डेविएशन में तुम्हें प्रेशर ज्यादा चाहिए, प्रेशर कब ज्यादा आएगा, जब लिक्विड में इंटरेक्शन पुअर होंगे तभी तो उनकी एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी, तभी तो वेपर ज्यादा बनेगी, तभी तो ज्यादा Vapour Pressure लगेगा।
सुन लो जरा ध्यान से, इधर देखो, इधर उधर मत देखो। अगर मैं तुमसे बोलूं प्रेशर बढ़ाना है, कैसे बढ़ेगा? लिक्विड का इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पुअर होना चाहिए। अगर लिक्विड का इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पुअर है तो एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा है, ज्यादा वेपर बनेंगी, ज्यादा Vapour Pressure लगेगा। सही बात है एकदम, ये कहानी है। तो ये जितने भी मॉलिक्यूल का जो मिक्सचर दे रखा है आपको CCl4, C6H6, इनमें एस्केपिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है। क्यों? इंटरेक्शन बहुत पुअर हो जाता है। CCl4, CH3OH वाला, ये डायरेक्ट ध्यान रखने हैं, बस मैं आपको रीजन बता रहा हूं क्या है इसका, ठीक। तो ये आपको ध्यान रखने हैं। आप कैसे लगाओगे, आप ऐसे सुन लो, छोटी सी एक ट्रिक लगा सकते हो। क्या, अगर CCl4 के साथ कुछ भी आ जाए तो वो पॉजिटिव डेविएशन होता है। एनसीईआरटी का एग्जांपल इसलिए डायरेक्ट याद करना है ना। CCl4 के साथ कुछ भी आ जाए वो क्या होता है? CCl4 के साथ कुछ भी आ जाए क्या होता है? पॉजिटिव डेविएशन, ठीक है। ऐसे सोचो, CCl4 वाले के साथ कुछ भी पॉजिटिव डेविएशन और क्लोरोफॉर्म के साथ कुछ भी आ जाए नेगेटिव डेविएशन, ऐसे लगाया करो। और acid plus water negative deviation, ठीक है। अब ध्यान से सुनना जरा, CCl4 के साथ आ गया क्या, CCl4 के साथ कुछ भी आया तो पॉजिटिव डेविएशन, और क्लोरोफॉर्म के साथ अगर आया, क्लोरोफॉर्म के साथ नेगेटिव डेविएशन। अगर ये दोनों आए, अगर ये दोनों का मिक्सचर आया तो पहले वाले से सोचना, इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है तो पॉजिटिव डेविएशन है ना। एसिड प्लस वाटर क्या होता है? नेगेटिव डेविएशन। इस तरीके से आप एग्जाम्पल की ट्रिक बना सकते हो, ठीक है, समझ रहे हो बात को। इसके साथ यहां कुछ भी आ जाए, यहां कुछ भी आ जाए, इधर आ जाओ जरा, acid plus water negative deviation, ठीक है, acid plus water negative deviation, chloroform के साथ कुछ भी आ जाए नेगेटिव डेविएशन, देखो क्लोरोफॉर्म के साथ नेगेटिव डेविएशन। इस तरीके से आप याद कर सकते हो, ठीक है। एनसीईआरटी की तो याद करने हैं आपको, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, इसके बारे में एक फेमस बात है, acetone plus chloroform hydrogen bonding करता है। यस, आपने अभी तक सुना होगा फोन में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, सही ना, फ्लोरीन ऑक्सीजन हाइड्रोजन से जुड़े हाइड्रोजन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होते हैं, सही बात है। लेकिन यहां एनसीईआरटी में उन्होंने बोला है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ध्यान रखिएगा। किसके बीच में? ये कार्बन का एच है, ये इसके साथ इंटरेक्शन करता है। अगर आप दिखाना चाहो तो ऐसे दिखा सकते हो, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ये, ध्यान रखना। क्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन, ठीक, क्लियर क्लियर। तो ये कहानी है। तो आइडियल में क्या सेम साउंड करने वाले, यहां मैंने ये ट्रिक बता दी, इससे आप कर लेना, हो जाएगा, ठीक। और इसमें ध्यान रखना हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लो, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, ठीक है।
चलो भाई, अब एजियोट्रोपिक मिक्सचर का बिल्कुल बेसिक आइडिया हमें चाहिए JEE Main के लिए, क्योंकि JEE Main के लिए कवर कर रहे हैं ना, अपने पास लिमिटेड टाइम है। एजियोट्रोपिक मिक्सचर क्या होता है, इसको बोलते हैं constant boiling mixture. Constant boiling mixture इसका मतलब क्या है, जैसे मान लो मेरे पास एक लिक्विड ए है और एक लिक्विड बी है। एक लिक्विड ए है, थोड़ा बेसिक समझाता हूं पहले। एक लिक्विड ए है, एक लिक्विड बी है, ठीक है। इनका हम कुछ ऐसा प्रोपोर्शन मिलाएं, मोल फ्रैक्शन ऐसा कुछ रखें, इसका प्रोपोर्शन ऐसा मिलाएं कि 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 जो इस मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट आए वो ए से कम, मतलब इसका जो, जैसे मान लो सपोज इसका बॉइलिंग पॉइंट है, इसका बॉइलिंग पॉइंट है 80 और इसका है 90, ठीक। तो 80 से कम आए तो मिनिमम बॉइलिंग, और अगर इस मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट 90 से ज्यादा आए तो मैक्सिमम बॉइलिंग। मतलब ऐसा मिक्सचर, ऐसा मिक्सचर जिसको आप सेपरेट नहीं कर सकते डिस्टिलेशन प्रोसेस से, जहां पर बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस होता है, तो ऐसा मिक्सचर जिसको तुम सेपरेट नहीं कर सकते वो क्या होता है, एजियोट्रोप। वो कब सेपरेट नहीं कर पाओगे, जब तुम्हारा 80 से कम आए या 90 से ज्यादा आए। अगर 85 आ गया तो सेपरेट हो जाएगा, क्यों, 80 वाला वेपर बना लेगा, समझ रहे हो बात को। तो ऐसा मिक्सचर जिसको हम बॉइलिंग पॉइंट टेक्निक वाले मेथड से, डिस्टिलेशन मेथड से सेपरेट ना कर पाए, वो मिक्सचर क्या होता है, एजियोट्रोपिक मिक्सचर। इसलिए बोलते हैं कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर। फिर से सुन लो एक और बार, इधर आओ। एक लिक्विड है ए, एक लिक्विड है बी। ए का बॉइलिंग पॉइंट 80, बी का 90। आपने ए और बी का मोल फ्रैक्शन इस तरीके से मिलाया कि बॉइलिंग पॉइंट टोटल मिक्सचर का 80 से कम आया तो भी तुम सेपरेट नहीं कर पाओगे, 90 से ज्यादा आया तो भी नहीं कर पाओगे, बीच में आना चाहिए तभी तो कर पाओगे ना। 85 आया तो ए वाला सेपरेट हो जाएगा बी से, तो कर दिया ना सेपरेट आपने, समझ रहे हो। तो इसको हम एजियोट्रोप नहीं बोले, एजियोट्रोप किसको बोलेंगे, जब 80 से कम और 90 से ज्यादा आए, मतलब जिनको तुम सेपरेट नहीं कर सकते उसको बोलते हैं एजियोट्रोप, ठीक है। आ जाओ जरा इधर। अब अगर आपसे पूछा जाए मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप, मतलब मिनिमम बॉइलिंग मतलब बॉइलिंग पॉइंट कम। अच्छा एक बात बताओ, बॉइलिंग पॉइंट कम तो Vapour Pressure क्या होगा, ज्यादा। और Vapour Pressure किसमें ज्यादा होता है बताओ, नॉन आइडियल में। बोलो, नॉन आइडियल में Vapour Pressure किसमें ज्यादा होता है, पॉजिटिव डेविएशन। तो अभी तुमने जो एग्जाम्पल याद किए हैं ना पीछे, बस उसी में ही आंसर लिख लो आप। मतलब पॉजिटिव डेविएशन वाले क्या होते हैं, क्या होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। अगर JEE Main में सवाल आया तो ये पूछा जा सकता है, ठीक। अगर ये मिनिमम है तो ये क्या हो जाएगा, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप।
ठीक है, बात समझ में आई? यहां क्या लिखूंगा, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, ठीक है, तो Vapour Pressure क्या हो जाएगा, कम, मतलब नेगेटिव डेविएशन। क्लियर एकदम? इस तरीके से आप आंसर निकाल सकते हो, ठीक है, ठीक। चलो भाई बहुत बढ़िया, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आगे बढ़ते हैं, mole fraction in vapour phase समझ लो क्या होता है। वेपर फेज में डाल्टन्स लॉ लगाते हैं, है ना, गैसीय स्टेट में डाल्टन्स लॉ था। वेपर फेज मतलब क्या आ गया, गैसेस के फॉर्म में आ गया ना, वेपर्स आ गई, तो डाल्टन्स लॉ लगाना है। कैसे लगेगा? अगर मैं आपसे बोलूं let Y A is the mole fraction of, mole fraction of A in vapour phase and Y B, क्योंकि एक्स हमने लिक्विड में माने हैं ना, एक्स हमने लिक्विड माने तो यहां वाई मान रहे हैं, mole fraction of B in vapour phase, ठीक है। तो पहली बात तो मोल फ्रैक्शन का सम तो वन होगा, ये तो कंफर्म है, ठीक है भाई। और दूसरी बात ये, डाल्टन्स लॉ क्या कहता है, total pressure is equal to क्या होता है बताओ? Total pressure is equal to mole fraction, sorry partial pressure is equal to क्या होता है, partial pressure is equal to mole fraction into total pressure. Partial pressure क्या था, mole fraction into total pressure. तो वाई ए कैसे निकलेगा, पी ए बाई पी टी से, ठीक। और इसी तरीके से तुम वाई बी लिखोगे, कैसे लिखोगे, सिमिलरली वाई बी, ये आएगा पीबी बाई पीटी से, इस तरीके से। अब ये तुम्हें पता है पीबी और पीटी पीए क्या होते हैं। पीए का फॉर्मूला होता है पी नॉट एक्स से, और पीटी क्या होता है पी नॉट एक्स से plus P naught B X B, ये आप जानते हो। यहां क्या बनेगा formula, P naught B X B divided by P naught X से plus P naught B X B, इस तरीके से। और इन दोनों को सम करो जरा, वन ही आएगा, ठीक है। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, तुरंत स्क्रीनशॉट ली जाए। तो ये फॉर्मूले लगाने पड़ सकते हैं तुम्हें, है ना। मोल फ्रैक्शन जब वेपर फेज में निकलवाएंगे ना तो ये फॉर्मूले लगाने पड़ सकते हैं, ध्यान रखिएगा, वाई वाई वाला। क्लियर? चलो भाई बहुत बढ़िया, स्क्रीनशॉट ले लो तुरंत, वेरी नाइस वेरी नाइस। आगे बढ़ते हैं बेटा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पर, है ना।
कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या होती है? The property which depends on number of solute particle. Solute particle के नंबर पे जो डिपेंड करे उसको क्या बोलते हैं बेटा? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। जो सॉल्यूट पार्टिकल के नंबर पे डिपेंड करे, ध्यान रखिएगा, है ना। क्या क्या होती हैं? RLVP, relative lowering vapour pressure, EVP, elevation in boiling point, DFP, depression in freezing point, OP, osmotic pressure. अब एक एक करके अपन इनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो, एक एक करके हम इनको डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। एक एक उठाते हैं अपन। क्लियर? क्लियर? चलो भाई, बहुत बढ़िया। आरएलवीपी से स्टार्ट करते हैं। क्या कहानी है, कंडीशन सुन लो। When non volatile solute is dissolved in volatile solvent, its vapour pressure decreases. सुनना जरा ध्यान से, जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को तुमने वोलेटाइल सॉल्वेंट में मिला दिया तो Vapour Pressure क्या होता है? डिक्रीज। ध्यान से सुनो कैसे, कॉन्सेप्चुअल है। कैसे? मेरे पास कंटेनर है जिसमें ए और बी दोनों हैं। ए क्या है तुम्हारा? वोलेटाइल। बी क्या है? Non volatile. ए की वेपर बनी, सही है, ए की वेपर बनी, बी की नहीं बनी। अब एक ही वेपर जो लिक्विड की सरफेस पर प्रेशर लगाएँगी, जो प्रेशर लगाएँगी, तो प्रेशर जब लग रहा होगा लिक्विड की सरफेस पर, तो उस सरफेस पर ए भी होगा और बी भी होगा। बी तो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। नॉन वोलेटाइल मतलब क्या होता है? सॉल्यूट। नॉन वोलेटाइल क्या होता है? सॉल्यूट, ठीक है। वो आप मान लो सॉलिड पार्टिकल है उसके, ठीक है, सॉलिड पार्टिकल है। तो प्रेशर जो लगेगा सरफेस पर, तो अवेलेबल स्पेस जो सरफेस पर है ए का, वो तो कम रहेगा ना प्योर ए के मुकाबले। क्यों? यहाँ तो बी भी है साथ में, है ना। तो Vapour Pressure क्या हो जाएगा? डिक्रीज हो जाएगा। अपन चेक भी कर लेते हैं मैथमेटिकली, ठीक है, मैथमेटिकली चेक कर लेते हैं। कैसे? जब तुम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाते हो तो पीटी क्या होता है? पीए के बराबर, सही है ना। पीटी क्या होता है? पीए के बराबर, या इसको पीएस लिख लो, ठीक है, मैं पीएस ले लेता हूं। पीएस किसके बराबर है? पीए के बराबर। पीवी तो जीरो है ना, क्यों? आपने जब बोल दिया नॉन वोलेटाइल है तो काहे का प्रेशर? आपने बोला ना नॉन वोलेटाइल है, किस बात का प्रेशर? नहीं है ना, कोई प्रेशर नहीं होगा, ठीक है। तो पीएस क्या होगा? पीए के बराबर। तो पीएस क्या आ गया? P naught A X A, ठीक। एक्स ए को बेटा मैं लिख रहा हूँ क्या? वन माइनस एक्स बी, ठीक। और इसको सॉल्व करो तो पीएस क्या आ गया? P naught A minus P naught A X B, ठीक। अब इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले आओ, तो ये क्या बन जाएगा? P naught A X B is equal to P naught A minus P S. तो यहाँ से एक्स बी क्या आ गया? P naught A minus P S upon P naught A. देखो इसी को हम बोलते हैं आर एल वी पी, इसका नाम है, इसको ध्यान से सुनना, इसका नाम है relative lowering in vapour pressure. किसके बराबर है? मोल फ्रैक्शन के। किसके? सॉल्यूट के। बी किसको माना था? सॉल्यूट को। ध्यान से सुनना, मैं इस स्टेटमेंट को एक और तरीके से लिख रहा हूं, क्या? Relative lowering in vapour pressure, कब? जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालते हो ना। Relative lowering in vapour pressure is equal to mole fraction of the solute. Relative lowering in vapour pressure is equal to क्या होता है बेटा? मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के बराबर होता है। और मोल फ्रैक्शन डिपेंड करता है नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर, ठीक है, इसलिए यह कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। ध्यान से देखना जरा, अगर तुमसे कभी पूछा जाए कि बताओ P naught A minus P S क्या है, तो आप बोलोगे ये रिलेटिव लोअरिंग नहीं है, ये क्या है? लोअरिंग है। रिलेटिव तो तब होगी जब प्योर के रेस्पेक्ट में लोगे, रिलेटिव है ना, प्योर के रेस्पेक्ट में लोगे। तो लोअरिंग इन Vapour Pressure ये है क्या? P naught A minus P S, और P naught A minus P S by P naught ये क्या है? Relative lowering in vapour pressure है। ये आरएलवीपी है और ये सीपी होता है, मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होता है, ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होता, ध्यान रखना। कभी अगर क्वेश्चन में ऐसा लिखा है, कंफ्यूज करने के लिए दे सकते हैं आपको, lowering in vapour pressure is a colligative property, मना कर देना एकदम मुंह पे, नहीं होती। अगर बोले relative lowering in vapour pressure is a colligative property, एकदम नमस्कार कर लेना उसको, ठीक है, क्लियर है एकदम, समझ गए बात को, ठीक। अब आपका जो न्यूमेरिकल होगा वो ऐसे नहीं करना, न्यूमेरिकल कैसे करना है वो समझाऊंगा अभी आगे, अभी बस ये कॉन्सेप्ट समझ लो आरएलवीपी क्या होता है। न्यूमेरिकल ऐसे नहीं करना, न्यूमेरिकल का भी तरीका बताऊंगा, ठीक है, क्लियर एकदम। क्योंकि सबसे पहला अगर एग्जामिनर एग्जाम में क्वेश्चन देगा तो सबसे पहला उसके दिमाग में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी चलेंगी, उसके बाद फिर वो राउल्ट लॉ, हेनरी लॉ वगैरह पे जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना, क्लियर है एकदम। आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक, चलो भाई बहुत बढ़िया, पहली प्रॉपर्टी हो गई, पहले प्रॉपर्टी समझ लेंगे फिर न्यूमेरिकल कैसे करना वो समझा दूंगा। अगला देखना जरा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? When non volatile solute is dissolve in volatile solvent its vapour pressure decreases. ये बात तो सही है, जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाओगे तो Vapour Pressure डिक्रीज होगा, हो तो रहा था, देखो अरे भाई यहां हो तो रहा था, मैथमेटिकली चेक कर लो, पी नॉट ए बड़ा होगा, पी एस छोटा होगा, तभी तो वैल्यू पॉजिटिव आएगी, मोल फ्रैक्शन नेगेटिव थोड़ी हो सकता है <laughs> पॉजिटिव ही होगा ना। तो P naught A minus P S तो ग्रेटर देन जीरो आएगा ना, मतलब पी नॉट ए बड़ा है पी एस से, मतलब सॉल्यूशन का प्रेशर कम हो गया होगा, सही बात है, बिल्कुल सही है, ठीक। आ जाओ इधर, When non-volatile solute is dissolved in volatile solvent, its vapour pressure decrease. अच्छा, Vapour Pressure कम होता है तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? बढ़ता है। क्यों? Vapour pressure is inversely proportional to बेटा बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, इसको मैं ग्राफ से समझा रहा हूं, समझ लेना जरा एक बार।
ध्यान से देखो, अगर मैं, अगर मैं पहले मेरे पास क्या था, प्योर सॉल्वेंट था, मेरे पास बेहतरीन पानी है एकदम मस्त, ठीक है, बेहतरीन पानी है, उसमें मैंने सॉलिड डाल दिया, मतलब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया, सॉलिड कुछ डाल दिया, ठीक है। पहले पानी था, अब उसमें सॉलिड, अ, सॉल्यूट डाल दिया, पानी का बना रहा हूं पहले मैं। Vapour Pressure वर्सेस टेम्परेचर की अगर बात करूं तो ग्राफ कुछ ऐसा होता है Vapour Pressure वर्सेस टेम्परेचर का, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये ऐसा ग्राफ होता है, टेम्परेचर बढ़ाते हो Vapour Pressure बढ़ता है, क्लियर एकदम। अब ये किसका हो गया, ये किसका ग्राफ हो गया, ये हो गया बेटा प्योर सॉल्वेंट का। किसका? प्योर सॉल्वेंट का। कौन सा? ये वाला। अब जरा स्टेटमेंट एक बार पढ़ें, आए जरा फटाफट से, इधर उधर मत देखें, आखिरी चल रही लड़ाई भाई, अब भी इधर उधर देखोगे। क्या कह रहे हैं, Vapour Pressure डिक्रीज होगा तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा, ठीक है। एक काम करते हैं, Vapour Pressure को डिक्रीज करवा देते हैं, ठीक है। Vapour Pressure डिक्रीज बोला है ना, करवा दो। जैसे ही तुम Vapour Pressure को डिक्रीज करवाओगे ऐसा दिखेगा। अरे भाई चल जा, देखना, अरे भाई चल क्यों नहीं रहा, हम्म, ऐसा होगा। पहले Vapour Pressure ज्यादा था, अब कम हो गया, सही ना। तो ये हो गया किसका, ये किसका हो गया, ये हो गया सॉल्यूशन का। ध्यान से सुनना जरा, प्योर सॉल्वेंट का ज्यादा होगा Vapour Pressure, सॉल्यूशन का कम होगा। नीचे बना दूं ग्राफ, ध्यान से देखना बिल्कुल। अगर मैं, अगर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं इस तरीके से, ठीक है, अगर मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूं इस तरीके से, ठीक, ध्यान से देखना, तो इधर जो कट पॉइंट आ रहा है, इधर जो कट पॉइंट आ रहा है, ये किसकी लाइन है, ये Vapour Pressure मैंने 1 एटीएम की लाइन बना दी, ठीक है, 1 एटीएम की लाइन बना दी। और जब Vapour Pressure 1 एटीएम होता है तो उस टाइम पर, जब Vapour Pressure 1 एटीएम होता है तो उस टाइम पर जो टेम्परेचर होता है, जो टेम्परेचर होता है उसी को तो हम क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। क्या बोलते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। ये क्या लिख दिया, नॉट, क्योंकि ये प्योर सॉल्वेंट का कट पॉइंट है, ये सॉल्यूशन का है तो टीबी लिख दिया। अब आप मुझे ये लाइन पढ़ के बताना जरा, इस लाइन पर चलो टीबी बड़ा है या टीबी नॉट, बताओ टीबी बड़ा है या टीबी नॉट, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, टीबी बड़ा है कि टीबी नॉट? बेटा टीबी बड़ा है ना। अगर टीबी बड़ा है किससे, टीबी नॉट से, इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया ना, समझ रहे हो, समझ रहे हो, ये बात है। तो टीबी बड़ा है टीबी नॉट से तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया। कितना बड़ा, उसी को बोलते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। कितना बड़ा, डेल्टा टीबी। क्या लिखोगे, टीबी माइनस टीबी नॉट। इसी का नाम है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, मतलब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया है।
सही है, एकदम सही है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, सही जा रहे हो, ऐसे चलते जाना। अब मैं क्या लिखूंगा, अब मैं यहां पर इसका फॉर्मूला बनाऊंगा, इसका स्क्रीनशॉट लो, अगले पेज में फॉर्मूला, ठीक है, कैसा बनेगा देखते हैं, ठीक है। चलो भाई क्लियर, चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया। इसका फॉर्मूला बना लो। जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलैलिटी के बराबर होता है। तो डेल्टा टीबी क्या लिखूंगा, प्रोपोर्शनलिटी हटाओ, क्या लिखूंगा, केबी इंटू एम, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है इसका। मोलैलिटी आपको जानते ही हो निकालना, नहीं जानते हो तो एक बार फिर लिख लो, ठीक है। मोलैलिटी क्या आ गया, moles of solute divided by weight of solvent in KG. B solute है, ए सॉल्वेंट है पूरे चैप्टर में। और केबी क्या होता है, केबी फॉर वाटर, ये वैसे तो क्वेश्चन में दिया जाता है 0.52 केल्विन केजी पर मोल आपको दिया जाएगा, नहीं तो वाटर का तो याद होना चाहिए केबी। केबी को क्या होता है, एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट या मोलल एलिवेशन कांस्टेंट, है ना। केबी को बोलते हैं मोलल एलिवेशन कांस्टेंट और एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट। वैसे तो ये दिया जाता है, मान लो कभी नहीं दिया जाए तो इसका फॉर्मूला ये होता है केबी का, R T B naught square upon thousand L V. ठीक, क्या क्या चीजें हैं, आर तुम्हारा गैस कांस्टेंट है, टीबी नॉट, टीबी नॉट क्या है, स्टैंडर्ड बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, सॉल्वेंट का जो होगा। एलवी है latent heat of vaporisation, latent heat of vaporisation. और ये सारी की सारी प्रॉपर्टी किसकी है, सॉल्वेंट की। ये सॉल्वेंट के लिए सारी चीजें है ना, जिसको तुम निकालना चाहो तो delta H upon molecular weight से निकाल सकते हो, ठीक है, डेल्टा एच वेपराइजेशन, ठीक है। वैसे तो आपको दिया जाता है, नहीं दिया जाता तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक। जो आप डेल्टा एच की यूनिट रखोगे या एलवी की यूनिट रखोगे वही आर की रखना पड़ेगा, यूजुअली जूल में या कैलोरी में रखना पड़ता है, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी हो गई, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, चलते जाओ बस ऐसे ही, है ना। चलो अगला देखना जरा, अभी न्यूमेरिकल नहीं बता रहा मैं, न्यूमेरिकल तो अभी बताऊंगा कैसे करना है ना, न्यूमेरिकल अभी मत सोचो, है ना, अभी बस कॉन्सेप्ट सोचो, है ना, कभी थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ जाए तो मजा आ जाएगा। अगला देखो जरा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, when non volatile solute is dissolve in volatile solvent its vapour pressure decreases. और Vapour Pressure डिक्रीज होगा तो फ्रीजिंग पॉइंट भी डिक्रीज होगा। कैसे डिक्रीज होगा उसको समझ लेते हैं, ठीक है, कैसे डिक्रीज होगा उसको समझ लेते हैं, समझना जरा ध्यान से। मेरे पास ऐसा ऐसा है, कैसा कैसा, ऐसा ऐसा, ध्यान से देखना जरा, ठीक। ये है Vapour Pressure और ये है टेम्परेचर।
बता दो जरा मुझे, पहले कैसे बनाया था आपने ग्राफ Vapour Pressure versus temperature का? ठीक, ध्यान से देखना जरा, मैं ऐसे बना रहा हूं इस तरीके से। क्यों ऐसा बनाया मैंने? क्योंकि ध्यान सुनना, जब सॉलिड, ये किसका ग्राफ है? सॉलिड का, सॉलिड प्योर सॉल्वेंट है ये, ठीक है, ये है liquid pure solvent, liquid pure solvent. तो ये सॉलिड प्योर सॉल्वेंट, ये लिक्विड प्योर सॉल्वेंट। और अगर ये प्योर है तो यहां पर जो टेम्परेचर आएगा इस पॉइंट पर, ठीक है, जहां सॉलिड लिक्विड इक्विलिब्रियम है, इसको बोलूंगा मैं स्टैंडर्ड फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, क्या बोलूंगा? Standard freezing point. ध्यान से सुनना, जब सॉलिड और लिक्विड, भाई फ्रीजिंग पॉइंट का मतलब क्या होता है? जब सॉलिड और लिक्विड क्या होते हैं इक्विलिब्रियम में, तो फ्रीजिंग पॉइंट होता है। तो इक्विलिब्रियम में मतलब इस पॉइंट पर मान लिया मैंने, तो इस पर क्या आया? Standard freezing point. अब मुझे एक बात बताओ, Vapour Pressure क्या होता है? डिक्रीज। किसका? लिक्विड सॉल्यूशन का। ठीक है, तो लिक्विड सॉल्यूशन का Vapour Pressure मैं डिक्रीज करा रहा हूं इस तरीके से, ऐसा, ठीक, ये डिक्रीज हो गया। अगर मैं इसको यहां बढ़ाऊं, इस तरफ बढ़ाऊं, ध्यान से देखना इधर, तो यहां जो कट पॉइंट आएगा इस पर solid pure solvent liquid solution के साथ इक्विलिब्रियम में है। मतलब इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर जो तुम्हारा, जो तुम्हारा टेम्परेचर होगा उसी को मैं फ्रीजिंग पॉइंट बोल दूंगा ना। देखो ध्यान से देख लो जरा, फिर से एक और बार सुन लो। सॉलिड प्योर सॉल्वेंट और लिक्विड प्योर सॉल्वेंट के बीच का इक्विलिब्रियम पर क्या मिलता है? टीएफ नॉट स्टैंडर्ड। और सॉलिड प्योर सॉल्वेंट और लिक्विड सॉल्यूशन के बीच का इक्विलिब्रियम क्या देता है? टीएफ। तो यहां सॉलिड प्योर सॉल्वेंट और लिक्विड प्योर सॉल्वेंट का जब इक्विलिब्रियम होता है तो आपको टीएफ नॉट मिलता है। लेकिन, लेकिन सॉलिड प्योर सॉल्वेंट और लिक्विड सॉल्यूशन का जब इक्विलिब्रियम मिलता है, लिक्विड और नीचे लिख रहा हूं सॉल्यूशन का इक्विलिब्रियम तुम्हें टीएफ देता है। बात समझ में आई? तो पहले प्योर सॉल्वेंट प्योर सॉल्वेंट का गेम चल रहा था, अब प्योर सॉल्वेंट और सॉल्यूशन का गेम चल रहा है। फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया? डिक्रीज। पहले क्या था? टीएफ नॉट, अब क्या हो गया? टीएफ। तो टीएफ छोटा है किससे? टीएफ नॉट से। तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया? कम हो गया। कितना? डेल्टा टीएफ। इसी को बोलते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। क्या लिखूंगा? टीएफ नॉट माइनस टीएफ। वहां क्या होता था? टीबी माइनस टीबी नॉट। यहां क्या होता है? टीएफ नॉट माइनस टीएफ। ठीक है, क्लियर? फटाफट से इसको स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं इसका फॉर्मूला बनाता हूं जैसे वहां बनाया था। ठीक है, चलें आगे।
वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। हम्म, अब मैं इसके फॉर्मूले बिल्कुल वैसे ही बना रहा हूं जैसे यहां थे, तो कॉपी करके उठा लाया मैं ऐसे। जैसे तुम्हारा डेल्टा टीबी था वैसे यहां डेल्टा टीएफ लिख लेंगे। Delta TF is directly proportional to M, तो डेल्टा टीएफ क्या हो जाएगा, इधर केएफ हो जाएगा, ठीक है, केएफ इंटू एम, मोलैलिटी यही है। केएफ क्या हो जाएगा तुम्हारा यहां पर फॉर वाटर 1.86 होता है। वैसे क्वेश्चन में दिया जाता है, नहीं दिया तो याद कर लेना, ठीक। मोलर एलिवेशन कांस्टेंट की जगह यहां क्या ले जाएगा, मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट। एबुलिस्कोपिक की जगह लिख देंगे क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। केबी की जगह लिख देंगे केएफ, टीबी की जगह लिख देंगे टीएफ, एलवी की जगह लिख देंगे LF, latent heat of fusion, है ना, ठीक। यहां टीबी नॉट की जगह क्या आ जाएगा, टीएफ नॉट। बॉइलिंग पॉइंट की जगह क्या आ जाएगा, फ्रीजिंग पॉइंट, बिल्कुल वैसा ही है, सेम टू सेम, ठीक। एलवी की जगह क्या कर दूं, LF. Latent heat of vaporisation की जगह क्या कर दूं, फ्यूजन। उस यहां क्या कर दूं, डेल्टा एच फ्यूजन, ठीक है। इस तरीके से सेम वैसे ही होता है। स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। एम है बेटा मोलैलिटी, बहुत बढ़िया। <laughs> रिवीजन करने आए हो तुम, ड्रॉप ड्रॉपर में तो देखो नहीं हो तुम, इतना तो कंफर्म है, और अगर हो तो अगले साल फिर पेपर होगा। एम बेटा मोलैलिटी है, ठीक है। आगे बढ़े, ले लिया स्क्रीनशॉट, वेरी गुड। चलो भाई, अभी मैं न्यूमेरिकल की बात नहीं कर रहा, उसकी बात करूंगा अभी, रुक जाओ। आ जाओ जरा, ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है देखें जरा। इसको समझने के लिए पहले तुम्हें ऑस्मोसिस समझना पड़ेगा। क्या कह रहे हैं, the flow of solvent molecules from lower concentration to higher concentration. ध्यान रखना, ये कॉन्सेंट्रेशन हम किसकी बात कर रहे हैं, सॉल्यूट की बात कर रहे हैं ना, concentration of solute in solution, ठीक है। तो ये सॉल्यूट की बात कर रहे हैं, ठीक। तो लोअर कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन पर जाना है, ठीक है। या आप सिर्फ ये भी ध्यान रख सकते हो क्या, Flow of solvent molecule is called osmosis, flow of solvent molecule is called osmosis. ध्यान रखना, कई लोग इसको इस तरीके से भी याद रखते हैं, higher water concentration to lower water concentration, वो भी सही है। क्यों? हायर वाटर कॉन्सेंट्रेशन मतलब वो सॉल्वेंट के मान रहे हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये वाला भी सही है, और higher water concentration to lower water concentration भी सही है। मतलब सीधा सीधा एक लाइन में ध्यान रखो ना, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का फ्लो होता है बस, ठीक है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का फ्लो होता है। जैसे ध्यान से देखना जरा, मेरे पास ये कंटेनर है और यहां पर, यहां पर मैंने इसको बोलते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है, क्या नाम है इसका? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, एसपीएम, ठीक है। एसपीएम का फुल फॉर्म क्या है? Semi permeable membrane. ये ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल को पास करती है, ठीक है, ध्यान से देखना। मेरे पास यहां पर इस जगह सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन है मतलब क्या होगा? सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट होगा। तो यहां सॉल्वेंट भी है, सॉल्यूट भी है, इस तरीके से, और यहां सिर्फ सॉल्वेंट है, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, क्या बोला गया है आपसे, डेफिनेशन पढ़ो, the flow of solvent molecule from lower concentration to higher concentration. अच्छा, ये क्या बोला था मैंने आपसे? ये क्या है? सॉल्यूशन है। ये क्या है? सॉल्वेंट है, ठीक है। तो सॉल्वेंट की तरफ सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन लोअर मान सकते हो और यहां सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा मान सकते हो, तो लोअर से हायर आना। या तुम ऐसे भी डेफिनेशन याद कर सकते हो, the flow of solvent molecule from pure solvent to solution, ठीक है, मतलब इस तरफ जाएगा, ध्यान से देखिएगा, इधर जाएंगे पार्टिकल्स, मॉलिक्यूल्स, है ना। तो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का फ्लो हो रहा है, ध्यान रखना, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का फ्लो हो रहा है कहां से? प्योर सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ, क्योंकि सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो सिर्फ सॉल्वेंट को पास करती है, सॉल्यूट को पास नहीं करती है, ठीक है। सॉल्वेंट टू सॉल्यूशन चले जाना, ठीक है, ठीक है, सॉल्वेंट टू सॉल्यूशन चले जाना। अब देखो अभी बच्चे देखो यही लिख रहा है पागल इंसान एक, कह रहा है सर सॉल्यूट सॉल्यूट लिख दिया। अरे भाई पूरा पढ़ो, लोअर कॉन्सेंट्रेशन किसकी? सॉल्यूट की। हायर कॉन्सेंट्रेशन किसकी? सॉल्यूट की। सॉल्यूट की लोअर कॉन्सेंट्रेशन इधर है, सॉल्यूट की हायर इधर है। अगर तुम्हें ऐसे नहीं याद रखना है तो तुम ऐसे याद कर लो भाई, प्योर सॉल्वेंट से जाते हैं कहां? प्योर सॉल्वेंट टू कहां मोशन होता है? सॉल्यूशन की तरफ। क्लियर है अब?
प्योर सॉल्वेंट से सॉल्यूशन की तरफ होता है। दिमाग खोल के सुना करो, है ना, दिमाग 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 खोल के सुना करो, दिमाग खोल के। क्या बोल रहा हूं मैं? मैं बोल रहा हूं लोअर सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन से हायर सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन जाना है। लोअर सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन इधर मान लो, हायर सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन इधर है, इसका मतलब इधर आओगे। अगर तुम्हें इसको ऐसे बोलना है हायर सॉल्वेंट, कान खोल के सुना करो, हायर सॉल्वेंट कॉन्सेंट्रेशन से लोअर सॉल्वेंट कॉन्सेंट्रेशन, तब भी सही बात है। अगर तुम्हें ऐसे सुनना है प्योर सॉल्वेंट से सॉल्यूशन, तो भी सही है। तीनों बातें सही हैं, बस दिमाग बंद करके बैठे हुए हो इसलिए लिख रहा हूं ये सब। दिमाग खोल के, कान खोलो, दिमाग खोल के सुनो क्या बोल रहा हूं मैं, है ना। ठीक है, क्लियर है एकदम? चलो भाई, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो ऑस्मोटिक प्रेशर के बारे में बात कर लेते हैं। अब आ जाओ, क्या कह रहे हैं? The minimum pressure which must be applied, किस तरफ? To the solution side to prevent osmosis. ध्यान से सुनना, ये जो प्रोसेस हो रही थी इसको रोक दो, तो मिनिमम प्रेशर इधर कितना लगाएं वो चेक कर लेते हैं हम। ध्यान से देखना जरा, मिनिमम प्रेशर यहां कितना लगाएं, ध्यान से देखो। मेरे पास, मेरे पास कुछ इस तरीके की कहानी है, ध्यान से देखना, फटाफट बना लेते हैं, ध्यान से देखना जरा, है ना। अब आपसे क्या बोला जा रहा है, यहां पर मैं एक पिस्टन लगा रहा हूं, ध्यान से देखना, यहां पर मैं एक पिस्टन लगा रहा हूं, ठीक है। यहां क्या था तुम्हारे पास, सॉल्वेंट भी था, और इस तरफ क्या था, लेफ्ट साइड सॉल्यूट भी था, सही है एकदम। अब ध्यान से देखना, फ्लो किधर हो रहा था, फ्लो किधर हो रहा था, इस तरफ, इस तरफ, ठीक है। अब ध्यान सुनो, यहां मिनिमम प्रेशर कितना लगाओ, यहां मिनिमम प्रेशर कितना लगाओ कि ये फ्लो क्या हो जाए, फ्लो क्या हो जाए, रुक जाए, ये फ्लो ना हो, मतलब ऑस्मोसिस की प्रोसेस रुक जाए, तो यहां कितना प्रेशर लगाओगे उसी को ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो ऑस्मोटिक प्रेशर है, ये जो पाई इससे डिनोट करते हैं, कॉन्सेंट्रेशन और टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Pi is directly proportional to C T. C क्या है यहां, कॉन्सेंट्रेशन मतलब मोलैरिटी, ठीक है। अगर यहां ये प्रोपोर्शनलिटी हटाओ तो एक कांस्टेंट लिखते हैं आर, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, ठीक है। तो pi is equal to C R T होता है, लेकिन न्यूमेरिकल आपको ऐसे नहीं करना, ध्यान रखना, ठीक है। अभी बताऊंगा न्यूमेरिकल के लिए भी। सी क्या है, मोलैरिटी, आर क्या है, गैस कांस्टेंट, ठीक है। टी क्या है जानते हो, तापमान केल्विन में रखना है, और यहां गैस कांस्टेंट वन बाई ट्वेल्व आता है, ठीक है, ध्यान रखना, one by twelve point zero two one, ठीक है। फटाफट से स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं, चलें आगे। वेरी नाइस, ठीक, अब इससे रिलेटेड टाइप ऑफ सॉल्यूशन की हम बातें करते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। मेरे पास दो कंटेनर हैं, एक में ऑस्मोटिक प्रेशर पाई वन, एक में पाई टू, एक में पाई वन, एक में पाई टू, ठीक है। अगर मेरे पास दो सॉल्यूशन हैं, ठीक है, सॉल्यूशन वन इसका ऑस्मोटिक प्रेशर पाई वन है, सॉल्यूशन टू मतलब दो कंटेनर थे, अलग अलग चल रहा था मामला, इसका पाई टू है, ठीक। अगर तुम्हारा पाई वन और पाई टू क्या आ जाते हैं बराबर, तो क्या बोलते हो, आइसोटोनिक, ठीक। अगर तुम्हारा pi one is greater than pi two है तो हम बोलेंगे one is, one is hypertonic, या तुम ऐसे बोल सकते टू इज हाइपोटोनिक, मतलब जिसका प्रेशर ज्यादा वो हाइपर होता है। हाइपोटोनिक टॉपिक क्यों लिख दिया, हाइपोटोनिक, ठीक है। इधर अगर मैं ऐसा लिखता हूं pi one is less than pi two, तो वन इज हाइपोटोनिक है ना, वन इज हाइपोटोनिक, और अगर वन हाइपो होगा तो टू इज क्या हो जाएगा, हाइपरटोनिक। तो कभी अगर कंपेयर कराने आ जाए एग्जाम में क्वेश्चन, तो ऑस्मोटिक प्रेशर निकालेंगे और उससे हम कंपेयर करा लेंगे, ठीक है। चलो भाई, चलो भाई, बहुत बढ़िया। एक का कहना ऑस्मोसिस रो, ऑस्मोसिस रोकना क्यों है बेटा, एग्जाम के बाद रोकेंगे, चिंता मत करो। अरे यार रिवर्स ऑस्मोसिस नहीं कराते हो क्या? रिवर्स ऑस्मोसिस में क्या करते हो भाई? ऑस्मोसिस रोकोगे तभी तो रिवर्स कराओगे। रिवर्स तुम पानी पीते हो ना, घर पे आरओ लगा रखा है तुमने, आरओ का फुल पता है क्या होता है बेटा? <laughs> उल्टा चलाना पड़ेगा ना, प्योर सॉल्वेंट बनाना पड़ेगा। चलो भाई स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़े। चलो वेरी नाइस। <laughs> एक कह रहा जब न्यूमेरिकल नहीं करना है तो फॉर्मूला क्यों नहीं? बेटा ये कॉन्सेप्ट समझा दूं मैं पहले, फिर उसके बाद मामला आएगा, है ना। <laughs> एक तो क्या है ना, तुम लोग पता नहीं कहां थे अभी तक, आ जाओ जरा पढ़ लो, पहले पूरा पढ़ लो, समझ में आ जाएगी मैं क्यों मना कर रहा हूं कि उनसे नहीं लगाना है। ये आ गया टॉपिक, ठीक है। Van't Hoff factor and abnormal molecular mass, ध्यान से सुनना जरा, थोड़ी सी कहानी सुना देता हूं आपको। क्या है देखो, बहुत सिंपल सी बात है। कुछ मॉलिक्यूल्स या कुछ सब्सटेंस किसी पर्टिकुलर सॉल्वेंट में एसोसिएट और डिसोसिएट होते हैं, जिसकी वजह से मॉलिक्यूलर वेट जो ओवरऑल आना चाहिए था वो नहीं आता। जैसे एक एग्जांपल है, एसिटिक एसिड डाइमराइजेशन करता है, एसिटिक एसिड डाइमराइजेशन करता है, लेकिन किसमें? ऑर्गेनिक सॉल्वेंट लाइक बेंजीन में, ठीक है। अगर वो डाइमराइज करेगा, एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूलर वेट 60 है, अगर वो डाइमराइज करेगा, दो मॉलिक्यूल आएंगे तो 120 ओवरऑल आएगा। इसका मतलब मॉलिक्यूलर मास जो आना चाहिए था वो नहीं आ रहा है। इसका मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर भी डिपेंड करने लगा मॉलिक्यूलर मास, क्यों? पहले एक मॉलिक्यूल का आ रहा था, अब दो का आने लगा, ठीक। इसका मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी अफेक्ट होंगी। इसलिए मैं मना कर रहा था कि वहां पर जो मैंने फॉर्मूला लिखा है उससे नहीं करना। अब यहां से ये पढ़ लो पहले, फिर न्यूमेरिकल इससे कनेक्ट करके करेंगे अपन, हमेशा सही होगा आपका, ठीक है। क्लियर है एकदम?
चलो भाई, वांट हॉफ फैक्टर पहले लिख लेते हैं अपन, क्या होता है। नॉर्मल, वांट हॉफ ने फैक्टर दिया आई, ठीक है, normal molar mass divided by, divided by abnormal molar mass. ऐसा क्यों होता है, क्यों मैं बता चुका हूं, ठीक है। क्या कुछ मॉलिक्यूल्स एसोसिएट और डिसोसिएट होते हैं पर्टिकुलर सॉल्वेंट में, इसलिए हम आई पढ़ रहे हैं। एबनॉर्मल मोलर मास, ठीक है, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं observed, observed colligative property divided by calculated colligative property, ठीक है, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। Normal molar mass upon abnormal ऐसे लिखो, या observed colligative property upon calculated ऐसे लिखो। ऑब्जर्व्ड का मतलब क्या हो गया? ऑब्जर्व्ड का मतलब एसोसिएशन या डिसोसिएशन कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। तो मैं कैसे लिख रहा हूं, colligative property number of particles पे डिपेंड करता है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स किस पे डिपेंड करते हैं, मोल पे। तो मैं इस फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकता हूं, क्या, ध्यान से देखना जरा, total number of moles, total number of moles after, after association और डिसोसिएशन, कुछ भी हो सकता है ना, कुछ मॉलिक्यूल एसोसिएट होते हैं, कुछ डिसोसिएट होते हैं, है ना। जैसे एसिटिक एसिड इन वाटर, बताना एसिटिक एसिड इन वाटर क्या होगा, dissociate. Acetic acid in benzene क्या होगा, एसोसिएट, है ना। तो सॉल्वेंट पे डिपेंड करता है, ठीक। तो total number of moles after association और dissociation divided by total number of moles before association और डिसोसिएशन, ठीक है। ये रिलेटेड है किससे, बिफोर वाली बात, मतलब एसोसिएशन के पहले रिलेटेड है कैलकुलेटेड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएशन के बाद ऑब्जर्व्ड। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का इनवर्सली प्रोपोर्शनल ही तो मोलर मास होता है। क्यों? Colligative property number of particles पे डिपेंड करती है, number of particle molar mass के इनवर्सली होता है, है ना, ठीक है। तो normal upon abnormal, observed by calculated. Observed का मतलब ये हो गया जो आपको आफ्टर दिख रहा है एसोसिएशन या डिसोसिएशन के बाद, और ऑब्जर्व्ड जो होगा आफ्टर दिख रहा है एसोसिएशन या डिसोसिएशन के बाद, वही तो एबनॉर्मल होगा। इसलिए देखो जरा, ये इससे रिलेटेड है, ये इससे रिलेटेड है, लेकिन इधर इनवर्सली कर दिया। ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी रिलेटेड है इससे, देखो ये वाला इससे रिलेटेड है और ये वाला इससे रिलेटेड है, ठीक है, ध्यान रखना। इसलिए मोलर मास इनवर्सली प्रोपोर्शनल कर दिया, ठीक। अब मैं आपको एसोसिएशन और डिसोसिएशन के लिए बता देता हूं, ठीक है।
ठीक है, अब मैं आपको एसोसिएशन और डिसोसिएशन के लिए बताता हूं, फटाफट से स्क्रीनशॉट लो। ठीक है, चलो भाई वेरी नाइस। अब देखना जरा, मैं आपको आई का कैलकुलेशन बता रहा हूं फॉर एसोसिएशन और डिसोसिएशन, है ना। तो कैलकुलेशन ऑफ आई, ठीक है, पहला केस वन फॉर डिसोसिएशन। ठीक, ध्यान से देखो, अगर मेरे पास कोई मॉलिक्यूल है वो एन आयन दे रहा है, ठीक है, एन आयन दे रहा है, एन, ठीक है, तो इनिशियल नंबर ऑफ मोल्स मेरे पास वन है, ये जीरो है, ठीक है, ये इनिशियल मोल हो गए, मोल्स आफ्टर एसोसि-, आफ्टर डिसोसिएशन, ठीक है, moles after dissociation at time T लिख देता हूं, है ना, वन माइनस एक्स और ये क्या हो जाएगा एन एक्स। तो आई में कैसे लिखूंगा बताओ, फॉर्मूला लगाओ जरा फटाफट से, ठीक है, फॉर्मूला बना रहा हूं ये, आफ्टर डिसोसिएशन और एसोसिएशन डिवाइड बाय बिफोर, ठीक है, तो one minus x plus N x divided by one plus zero, तो आई का फॉर्मूला यहां से बन गया one plus N minus one x, इस तरीके से, ठीक है, ऐसे तुम्हें फॉर्मूला लगाना है। और यहां पर, यहां पर सिग्निफिकेंस ऑफ एन क्या है, सिग्निफिकेंस ऑफ एन है यहां पर number of moles of products, ठीक है, number of moles of products. जैसे A L C L three का एन बता दो क्या होगा, बताओ इसका एन क्या होगा बताओ, aluminium plus three plus three C L minus, तो एन क्या आ जाएगा इसका चार, सही है ना। ऐसा प्रोडक्ट के मोल देखने। इधर आओ जरा, केस टू फॉर एसोसिएशन। एसोसिएशन के लिए क्या करोगे, एन मॉलिक्यूल को कंबाइन करवाओगे, क्या बनेगा ए एन। इसको मैं थोड़ा अच्छे से लिख रहा हूं ऐसे, ए से one by N A N ऐसे लिख सकता हूं, बात तो बराबर है, एन से डिवाइड करके। इनिशियल मोल और मोल्स एट टाइम टी, इसके वन इसके जीरो, वन माइनस एक्स और ये क्या आएगा एक्स बाय एन। यहां पर एक्स क्या है, एक्स, यहां एक्स है degree of dissociation, degree of dissociation, यहां का एक्स क्या मानेंगे, डिग्री ऑफ एसोसिएशन। डीओडी क्या होता है, degree of dissociation, DOA degree of association, ठीक है। तो अब मैं यहां आई लिखूंगा क्या, one minus x plus x by N, तो आई यहां से क्या आ गया, one plus one upon N minus one into x. अब ध्यान से देखो जरा, ये फॉर्मूला आप लगा देना, आंसर आपके आते रहेंगे, ठीक है। सिग्निफिकेंस ऑफ एन क्या है, एन है यहां पर number of moles of reactant, moles of reactant. कैसे? ऐसे, मान लो यहां दो एसिटिक एसिड लिखे हैं और इससे तुम्हें बनाया जा रहा है C H three C O H का होल ट्वाइस, तो यहां एन क्या आ जाएगा? दो, ठीक है। यहां एन का सिग्निफिकेंस क्या है? रिएक्टेंट कितने कंबाइन करा रहे हो। यहां एन का सिग्निफिकेंस क्या है? प्रोडक्ट कितने बन रहे हैं, ठीक है, ठीक है। एन का सिग्निफिकेंस सुन लो, यहां क्या बोलते हैं? कितने number of moles of product बन रहे हैं, यहां रिएक्टेंट कितने कंबाइन हो रहे हैं, ठीक है। चलो भाई, तो इस तरीके से हम आई निकाला करते हैं, एसोसिएशन डिसोसिएशन। स्क्रीनशॉट तुरंत, ठीक है, आगे बढ़े। चलो भाई, डेरिवेशन की जरूरत नहीं, बस मैंने एक बार इसलिए बता दिया कि अगर कभी मान लो तुम्हें कंफ्यूजन है फॉर्मूले में तो आप इस तरीके से, बड़ा सिंपल तरीका इसलिए बता दिया। एन का सिग्निफिकेंस मुझे बताना था इसलिए मैंने ये लिख दिया, ठीक है। चलो भाई, अब देखना जरा, आई निकाल लेते हैं फटाफट से, आई और डीओडी निकाल लेते हैं ये सब, है ना। चलो भाई, कैलकुलेट डीओडी फॉर दिस, ठीक है। आई गिवन है, डीओडी का फॉर्मूला क्या होगा? आई वाला one plus N minus one X dissociation के लिए, ठीक है। आई कितना है? टू पॉइंट सेवन फोर, ये क्या है? वन। एन, एन बता दो यहां से कितना आएगा? तीन आएगा। क्यों? एक आएगा बेरियम टू प्लस और दो आएंगे नाइट्रेट आयन, तो टोटल तीन हो गया, तो तीन माइनस वन एक्स, ठीक है। ये आ गया कितना? One point seven four divided by two आ जाएगा। क्यों? ये टू आएगा ना यहां से, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। परसेंटेज में निकाला, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना। इस वाले में बताओ, I is equal to one plus N minus one X, और डीओडी तुम्हारा क्या है? हंड्रेड परसेंट, तो आई क्या आएगा? एन के बराबर। क्यों? एक्स तुम वन रख दो तो ये एन के बराबर, एन यहां से क्या है? पांच, तो आई क्या आ गया? पांच। देखो तीन है यहां और दो है यहां, ठीक है, क्लियर एकदम। अरे भाई तीन ये और दो ये, पांच आएगा ना। अरे यार देखो गलत कर रहे हो, पांच आएगा भाई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब जरा ध्यान देना, एग्जाम में क्वेश्चन करोगे तो ये, इसलिए मैंने यहां लिख भी दिया इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम, ठीक है। अब ध्यान से देखना, एग्जाम में जब तुम करोगे तो कैसे करोगे। अब तुम वॉन्ट ऑफ फैक्टर के अकॉर्डिंग सोचोगे, ठीक है। अगर क्वेश्चन में वॉन्ट ऑफ फैक्टर नहीं बोला या नॉन वोलेटाइल बोल दिया, नॉन इलेक्ट्रोलाइट बोल दिया, तो तुम आई को वन रख देना, ठीक है। फॉर्मूला एक ही बार याद करके जाओ ना, अलग अलग क्यों करोगे। तो यहां देखो जरा, पहला फॉर्मूला क्या लगाना है आरएलवीपी का, P naught A minus P S upon P naught A is equal to I into N B upon I into N B plus N A. लेकिन इससे करोगे तो कैलकुलेशन थोड़ी लेंदी हो जाएगी, तो मैं एक काम करता हूं, इस फॉर्मूले को रीअरेंज कर दूं। कैसे? मैं P naught minus P S upon P naught A ना लिख के नीचे पी एस बना दूं। कैसे? माइनस वन माइनस वन दोनों तरफ कर दूं, तो सॉल्व करके मैं लिख रहा हूं, क्या आएगा देखो, फॉर्मूला ये बनेगा P naught A minus P S upon P S. ध्यान रखना मैं यहां पी एस बना रहा हूं तो इससे क्या हो जाएगा, I into N B upon N A आ जाएगा, तो बहुत आसान हो गया इस तरफ, ठीक। दोनों तरफ माइनस वन माइनस वन करके फॉर्मूला बना सकते हो, है ना। तो ये आ जाएगा तुम्हारा पहला फॉर्मूला। दूसरा डेल्टा टीबी आई से मल्टीप्लाई कर दो के बी इंटू एम। तीसरा डेल्टा टी एफ आई से मल्टीप्लाई कर दो के एफ इंटू एम। चौथा फॉर्मूला पाई क्या आ जाएगा, आई सी आर टी, ऐसा। अब अगर आपको आई के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा तो वन मान लेंगे, ठीक है, या मान लो आपसे आई वगैरह दे रखा है तो I put कर देंगे। तो फाइनल फॉर्मूले ये हो गए, यही आपको लगाना है, ठीक है। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। ये ध्यान रखना मैंने यहां नीचे पीएस क्यों कर दिया, दोनों तरफ माइनस वन माइनस वन करके ले आया मैं फॉर्मूला, ठीक है। क्लियर है एकदम, आगे बढ़े, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, ये फॉर्मूले लगाएंगे अपन और आंसर निकालेंगे। क्लियर? चलो भाई कुछ सवाल कर लेते हैं फटाफट से, आ जाओ, आओ जरा फटाफट से। Which is not equal to, या Raoult's Law से रिलेटेड क्वेश्चन है कुछ, है ना। Which is not equal to zero for ideal solution, बताओ आइडियल सॉल्यूशन में क्या जीरो नहीं होता, बताओ। आगरा, बदलापुर, चेन्नई, ढोलकपुर, जल्दी बोल दो फटाफट से। बेटा एंट्रोपी मिक्सिंग पर हमेशा बढ़ती है, चाहे कोई सा भी हो, आइडियल हो चाहे नॉन आइडियल हो, ठीक है। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला सवाल ये कर लो। If three mole of A is mixed with two mole of B, find P A P B P T. आ जाओ जरा, मोल दिए हैं तो मोल फ्रैक्शन निकाल लूं मैं, किसके, ए के मोल फ्रैक्शन कितने आ जाएंगे, थ्री बाय फाइव, और ए के थ्री बाई फाइव है तो बी के कितने आ जाएंगे, टू बाई फाइव। तो पी ए क्या आ गया आपका, P naught A X A, P naught A कितना है सौ, एक्स ए कितना है थ्री बाय फाइव, कितना आ जाएगा पांच से बीस इंटू तीन साठ एम ऑफ एच जी, ठीक है। पीवी कितना आएगा, पीवी कितना आएगा, पीवी कितना आएगा, P naught V X V, P naught V कितना बड़ा, पी नॉट वी कितना सौ, एक्स we कितना बड़ा टू बाई फाइव, ये कितना आ जाएगा चालीस, सही है एकदम, चेक कर लो, सही ना, चालीस। और अगर ये है साठ, ये है चालीस, तो आपका पीटी क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा साठ प्लस चालीस इज इक्वल टू सौ। चेक कर लो एक बार, ठीक है, क्लियर है, कुछ उल्टा कर दिया क्या, चेक कर लेते हैं। Three by five, two by five, एकदम सही है। अच्छा ए का दो सौ है यार, ओ एम जी, अरे यार क्या वैल्यू गलत रख रहे हो भाई, कौन कर रहा है ये, दो सौ है ये, ठीक है। तो पांच से कटेगा कितनी बार, चालीस, एक सौ बीस आएगा ये भैया, एक सौ बीस आएगा एम एम में, और ये कितना है सौ, अच्छा हाँ पी नॉट भी सौ है ना, सौ इंटू दो बाई चार, एक सौ साठ आएगा आंसर, चेक कर लो जरा, सौ क्यों आ रहा है, और सौ तो वैसे भी नहीं आना चाहिए था, सौ तो इसी का ही है <laughs> ठीक है, एक सौ साठ आ रहा है, ठीक है, चेक कर लो जरा, one sixty is the right answer, सही है, चेक कर लो, 160 एकदम सही है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आ जाओ जरा, विच शो नेगेटिव डेविएशन, बता दो जरा फटाफट से, इनमें से कौन सा नेगेटिव डेविएशन शो करता है, जल्दी से बोल दीजिए। CCl4 वाले पॉजिटिव करते हैं, वेरी नाइस, ठीक है। अब बचा एल्कोहल के साथ वाटर, ये पॉजिटिव डेविएशन में लिखा रखा है। एसीटोन प्लस क्लोरोफॉर्म याद करो, यही वाला तो नेगेटिव होता है, Chennai is the right answer, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, कंपेयर फ्रीजिंग पॉइंट ABCD, इन चारों को कंपेयर कराना है, कंपेयर कराओ जरा, क्या कंपेयर कराना है? फ्रीजिंग पॉइंट, ध्यान से सुनना जरा, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, ध्यान सुनना। जिसकी, ध्यान सुनो, जिसकी आई की वैल्यू ज्यादा, ठीक, जिसकी आई की वैल्यू ज्यादा उसकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा, और अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा तो डेल्टा टीएफ ज्यादा ना, डेल्टा टीएफ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ठीक है। डेल्टा टीएफ क्या होता है? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। अगर डिप्रेशन ज्यादा, सुनना, डिप्रेशन ज्यादा, डिप्रेशन मतलब कमी कर रहे हो, अगर कमी कर रहे हो इसका मतलब फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा ना। अरे भाई सिंपल सी बात है, देखो डेल्टा टीएफ अगर ज्यादा है, डिप्रेशन जितना ज्यादा है, डिप्रेशन जितना, मान लो पहले तुम्हारा था कुछ फ्रीजिंग पॉइंट मान लो 100 था, अब आप उसमें से बहुत ज्यादा घटा रहे हो तो फ्रीजिंग पॉइंट तो कम आएगा ना, ठीक। तो आई ज्यादा, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा, डेल्टा टीएफ ज्यादा, टीएफ कम। आ जाओ जरा फटाफट से आंसर कर दो जल्दी से। इनमें से आई किसका ज्यादा? अब आई तो डिपेंड करता है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन और एसोसिएशन पर। अगर सवाल में कभी कुछ ना दे तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन एसोसिएशन को 1 मान लेते हैं, अगर ना दे तो, है ना। इसका मतलब, इसका मतलब आई किसके बराबर आ जाएगा? अगर मैं एक्स को 1 मान के चलूं, आई किसके बराबर आ जाएगा? एन के बराबर। अब यहां से एन बता दो, इसका एन कितना है? 3। देखो 2 ये और 1 ये। इसका एन कितना है? 2। इसका एन कितना है? 1। देखो यूरिया, यूरिया, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ये सब नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, ठीक है। इसका एन क्या है आपका? 4। फटाफट से बोल दो जरा। अगर, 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 अगर आई ज्यादा, इससे कनेक्ट करो, आई ज्यादा, आई और एन बात बराबर हो गई तो टीएफ क्या हो जाएगा? कम, ठीक है। तो आई ज्यादा टीएफ कम, बता दो जरा। डी का सबसे कम, फिर ए का चेक करना, फिर बी का और फिर सी का, चेक करो जरा एक बार। आई ज्यादा तो टीएफ कम, ध्यान से देख लो जरा, देखो आई ज्यादा तो टीएफ कम, आई और एन बात बराबर हो गई यहां पर, है ना। तो सीधी सी बात है, एन किसका ज्यादा है? इसका ज्यादा है ना, तो इसका टीएफ कम होगा। क्लियर एकदम? आ गया आंसर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। क्लियर है ना एकदम? फटाफट से चलो भाई, बहुत नाइस, वेरी गुड। चलो बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करा लेंगे जरा एक बार, आ जाओ। बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करा लोगे, कॉन्सेंट्रेशन तो सबकी सही है, यहां पॉइंट वन आएगा, है ना। चलो भाई कॉन्सेंट्रेशन सबकी सेम है, कोई यहां पर आपको बता रखा है क्या डिसोसिएशन एसोसिएशन की डिग्री ऑफ डिसोसिएशन एसोसिएशन? नहीं ना, इसका मतलब इसको एक्स हम मान मान के चलेंगे तो I N के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब सुनना जरा, आई ज्यादा, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ज्यादा, डेल्टा टीबी ज्यादा, अगर डेल्टा टीबी ज्यादा तो टीबी भी तो ज्यादा। सुनना जरा, एलिवेशन है यहां पर, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा मतलब बढ़ा रहे हो, मतलब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। और आई और एन क्या होते हैं, बराबर होते हैं। बताओ यहां I N कितना है, दो, एक ये और एक ये है ना। यहां एन कितना आएगा, तीन, देखो एक बी ए टू प्लस और दो सी एल माइनस। यहां एन कितना आएगा, चार, एक एफ ई थ्री प्लस तीन सी एल माइनस। यहां एन कितना आएगा, पांच, दो आएंगे एफ ई थ्री प्लस और तीन आएंगे सल्फेट आयन, ठीक है। बताओ जरा, जिसका आई ज्यादा यानी कि एन ज्यादा, I N बराबर, जिसका एन ज्यादा उसका टीवी ज्यादा। बोल दो आंसर, ए सबसे कम, फिर बी, फिर सी, फिर डी, ठीक है। चेक कर लो जरा, चेक कर लो, सही है क्या आंसर? सही है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस वेरी नाइस, बहुत बढ़िया आ गया, बहुत अच्छी बात है। अगला सवाल ध्यान से देखना जरा, which salt would have same I that of this. देखो ये है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ये अंदर का ब्रेक नहीं करते हैं, सिर्फ बाहर का ब्रेक होगा। बताओ एन कितना आएगा इसका, चार, क्यों? तीन मिलेंगे ये और ये एक मिलेगा F E C N six three negative, N चार है, चेक करना जरा। यहां एन क्या है, दो, क्यों? एक एन ए प्लस एक सी एल माइनस। यहां एन क्या है, तीन, कैसे? दो एन ए प्लस एक S O four two minus. यहां पर एन क्या है, पांच, क्यों? दो ए एल थ्री प्लस और तीन सल्फेट आयन। और यहां एन क्या है, चार, कैसे? एक एल्यूमिनियम प्लस थ्री और तीन नाइट्रेट आयन। सही है एकदम, बहुत बढ़िया। सेम आई बता दो किसका है, आंसर आ गया ढोलकपुर, ठीक है। एन चार चाहिए था, एकदम सही, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो, चलते जाना ऐसे ही। अगला सवाल, point five molar solution of urea. देखो यूरिया होता है नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ध्यान रखना, आइसोटोनिक विद। बताओ जरा, बताओ जरा कैसे करोगे? Pi one is equal to pi two होना चाहिए, बाकी कुछ टेम्परेचर वगैरह के बारे में नहीं बोला है आपसे, सब कांस्टेंट मान लो। क्या वेरी कर रहा है, क्या वेरी कर रहा है? देखो कॉन्सेंट्रेशन भी क्या है, सेम है सभी ऑप्शन में, ठीक है। इसका मतलब किससे करोगे, I one C one equal to I two C two लिखते तुम पहले, लेकिन कॉन्सेंट्रेशन सेम तो ये भी काट देते, तो I one is equal to I two लिख देते। बताओ जरा, यूरिया किसका, यूरिया का आइसोटोनिक किसके साथ है, बोल दो जरा फटाफट से। NaCl, BaCl2, sugar और benzoic acid in benzene. Answer आएगा शुगर। देखो जरा, ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, ध्यान रखना, नॉन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, यूरिया, ये सारे के सारे शुगर वगैरह है ना। चलो बहुत बढ़िया, क्लियर। अगला सवाल आ जाओ, क्या निकालना है? Point two molal acid H is twenty percent ionised in aqueous solution, K F दिया है, फ्रीजिंग पॉइंट निकालना। आ जाओ जरा, डेल्टा टीएफ का फॉर्मूला क्या लगाएंगे न्यूमेरिकल के लिए? I into K F into M. I कैसे निकलेगा?
One plus N minus one X, क्यों डीओडी दे रखा है ना, एच एक्स तो टूटता है, ठीक है। वन प्लस एन क्या हो जाएगा, एच ए का, एच ए का एन हो जाएगा दो, one plus two minus one into X क्या आ जाएगा, वन प्लस एक्स, एक्स कितना है ट्वेंटी परसेंट का मतलब कितना हो गया पॉइंट टू, क्या आ जाएगा वन पॉइंट टू, सही है, क्या आ जाएगा one point two. Delta T F क्या लिख दूं मैं, one point two into one point eight six into point two. ये क्या आया डेल्टा टी एफ, सॉल्व कर लेना इसको। इसको मैं लिख रहा हूं क्या, डेल्टा टी एफ को लिख रहा हूं T F naught minus T F, और टी एफ नॉट पता है क्या है ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ध्यान रखना, ठीक है। यहां तुम डिग्री सेंटीग्रेड में रख दो, कोई दिक्कत नहीं, टी एफ पे डिग्री सेंटीग्रेड में ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्लियर है एकदम। तो ये कहानी है इसकी, कर लोगे। क्या निकालना था, फ्रीजिंग पॉइंट, टी एफ निकालना था, क्लियर। चलो भाई बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, उम्दा जा रहे हो, एकदम सही जा रहे हो। चलो भाई इधर आना जरा, क्या कह रहे हैं इसमें, कह रहे हैं टू इंटू टेन के minus three molal aqueous solution of an ionic compound this freezes at this, ठीक है। फाइंड I. अब एक बार बताओ डेल्टा टी एफ क्या लगाओगे आप, I into K F into M लगाओगे, ध्यान से देखना जरा। डेल्टा टी एफ कितना आएगा, जीरो माइनस टी एफ, ठीक है, क्यों, स्टैंडर्ड एक्वा सॉल्यूशन है, वाटर का स्टैंडर्ड क्या होता है zero, zero minus T F is equal to I into K F कितना होता है वाटर का वन पॉइंट एट सिक्स, पीछे से उठा लो, इंटू मोलैलिटी क्या टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। अब देखना जरा, यहां टी एफ पुट कर दूं मैं, भैया T F zero minus of क्या पुट करना है, ये कितना minus point zero zero seven three two, ठीक है, पुट करके आंसर निकाल लेना, आई आ जाएगा। क्लियर एकदम क्लियर है, यहां से तुम आई निकाल सकते हो। चलो भाई बहुत बढ़िया। अगला सवाल इधर आ जाओ जरा फटाफट से, क्या कह रहे हैं बोलो। The vapour pressure of pure methanol is point one five bar, the vapour pressure of liquid solution is point zero nine bar, calculate the mole fraction of B, ठीक है, मोल फ्रैक्शन। अब देखो जरा, ये सब जो मीथेनॉल इथेनॉल ये सब लिखे होते हैं ना, इनका I one होता है, ध्यान रखना, नहीं भी दिया है तो भी वन ही मानते हैं, है ना। तो अब आप बताओ कैसे लगाओगे, R L V P relative lowering in vapour pressure, क्या लिखते हो आप, क्या लिखते हो, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, ठीक है। आई वैसे लिखते हो, आई तो वन हो जाएगा, तो मैं हटा रहा हूं उसको, ठीक। अब मुझे एक बात बता दो, आर एल वी पी कैसे लिखोगे, P naught A minus P S upon P naught A, ठीक है, is equal to X B. P naught A क्या है प्योर का point one five, minus P S क्या है vapour pressure of solution point zero nine upon P naught A क्या है पॉइंट वन फाइव, ये आंसर आ गया आपका एक्स बी, सॉल्व कर ही लोगे, ठीक है, क्लियर एकदम। बेटा डेल्टा टी है ना, डेल्टा टी, डेल्टा टी में तुम उसको कन्वर्ट मत करो। डेल्टा टी क्या है तुम्हारा T F naught minus T F. अब टी एफ नॉट जिसमें रख रहे हो वही टी एफ का आ जाएगा आंसर, है ना। मान लो टी एफ नॉट तुम्हें कैल्विन में रखना तो रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, तो तुम्हारा टी एफ भी कैल्विन आ जाएगा फिर, है ना। अपन वैसे डिग्री सेंटीग्रेड रखा करते हैं, ठीक, ध्यान रखना, समझ गए बात। चलो बहुत बढ़िया।
अगला सवाल आपके सामने आपकी स्क्रीन पर क्या कह रहे हैं, at 40 degree centigrade the vapour pressure of methanol and ethanol represented by, ये इक्वेशन दे रखी है, where X is the mole fraction, नहीं फ्रैक्शन होता है, ठीक है, mole fraction of MeOH, the value of this निकालनी है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। P naught B upon X B, ठीक है, P naught B upon X B, जब X A tends to zero, एक बार बताना, X A tends to zero मतलब एक्स बी टेंड्स टू वन आ जाएगा, इसका मतलब एक्स बी को वन रख दो, मतलब ये क्वांटिटी क्या निकल कर आएगी, एक्स बी को वन रखोगे तो पी नॉट बी आ जाएगी ना, मतलब तुम्हें पी नॉट बी निकालना है। पी नॉट बी कब आएगा, यहां से देखो, अगर मैं यहां पर इस जगह, अगर मैं यहां पर एक्स ए को जीरो रख दूं, इसका मतलब एक्स बी वन आ गया ऑटोमेटिकली, इसका मतलब पी के, पी क्या बन गया, पी नॉट बी बन गया। एक्स ए को जीरो रख दो, क्या आ जाएगा 138। देखो ना ध्यान से, अरे भाई एक्स ए को जीरो रखोगे इसका मतलब एक्स बी वन हो गया ऑटोमेटिकली, इसका मतलब प्रेशर किसका हो जाएगा, प्योर बी का। अगर तुम्हें, अगर तुम्हें, अगर तुम्हें पी नॉट ए निकालना है तो एक्स ए को वन रख दो, ठीक है, इसी इक्वेशन में अगर एक्स ए को वन रख दूंगा ऑटोमेटिकली एक्स बी जीरो होगा, तो प्रेशर किसका बन जाएगा, ये ए का, तो पी नॉट ए कितना आ जाएगा, 120 प्लस 138, ठीक है, क्लियर है एकदम। तो ये कहानी है, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, चलें आगे, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी हो गई इसकी, चलें आगे, सही जा रहे हो भैया। अगला सवाल कहां गया, चलो एक सवाल ये बता दो जरा फटाफट से। An azeotropic solution of two liquid has boiling point lower than either of them, बताओ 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 क्या होगा। देखो azeotropic solution of two liquid has boiling point lower than either of them, मैंने बताया था ए है बी है, इसका 80 है इसका 90 है, ठीक है ठीक है, ये इसका बॉइलिंग पॉइंट है, ये मिक्सचर। अब आपसे क्या कह रहे हैं, 80 से कम, lower than either of them मतलब 80 से कम, क्या है, मिनिमम बॉइलिंग, क्या है, मिनिमम बॉइलिंग। और मिनिमम बॉइलिंग क्या है, क्या बताता है, मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप मतलब मैक्सिमम Vapour Pressure, ठीक है, मैक्सिमम Vapour Pressure मतलब कौन सा डेविएशन, पॉजिटिव। क्लियर एकदम। अरे भाई इन दोनों से कम है तो मिनिमम बॉइलिंग हो गया ना, बॉइलिंग पॉइंट कम, तो मिनिमम बॉइलिंग में आ गया। मिनिमम बॉइलिंग का मतलब क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट कम तो Vapour Pressure ज्यादा, ठीक है, Chennai is the right answer. Clear है एकदम। चलो अगला सवाल बताना फटाफट से, क्या कह रहे हैं, आ जाओ जरा। 18 gram glucose is added to 178.2 gram, the vapour pressure of the water, बताओ vapour pressure of the water of this solution, बोलो क्या मैं ऐसा लिख दूं? देखो ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ये सब यूरिया वगैरह तो नॉन इलेक्ट्रोलाइट I one ले लो, है ना, तो P naught A minus P S upon P S, ये फॉर्मूला लगा रहा हूं जो न्यूमेरिकल में मैंने बोला था। आई को वन ले लिया, N B by N A लगा दो, ठीक है। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें क्या करना है, the vapour pressure of water in aqua solution, ठीक है, सॉल्यूशन में निकालना है आपको। अच्छा स्टैंडर्ड क्या होता है वाटर का, वाटर का पी नॉट ए क्या होता है बताओ, वन एटीएम मतलब टॉर में कितना हो जाएगा 760, तो 760 minus P S upon P S, P S निकालना है यहां से, है ना, सही है, ठीक है ना।
एन बी बाय एन ए कर दो, बताओ। नहीं किसका निकालना है तुम्हें, एक मिनट रुको। 18 ग्राम ग्लूकोज है, 178.2 ग्राम वाटर में मिलाया, the vapour pressure of water for this, ना ना ना, Vapour Pressure ऑफ वाटर निकालना है, सॉल्यूशन का नहीं, उल्टा लिख रहा हूं मैं, उल्टा लिख रहा हूं, Vapour Pressure ऑफ वाटर निकालना है ना, तो पीटी इज इक्वल टू क्या लगाओगे, पीए, ये क्यों, ग्लूकोज तो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है, तो PT is equal to PA लगाओगे और तुम इससे तुम फॉर्मूला क्या बना रहे हो, क्या कर रहा हूं मैं, ये तो डायरेक्ट ही हो जाएगा भाई, इतना क्यों कर रहे हो यार, गजब कर रहे हो यार Pankaj sir. PA is equal to P naught X से लगा दो ना सीधे, ठीक है, सही जा रहा हूं क्या, या क्वेश्चन पढ़ने में कुछ गलती कर रहा हूं, रुको। 18 ग्राम ग्लूकोज है, ऐड किया पानी में, ठीक है, the vapour pressure of water for this aqueous solution is, अच्छा सॉल्यूशन में डालना है, ठीक है, इसका मतलब तुम्हें पीएससी तो निकालना है, अरे यार सही तो जा रहा था, एक्वा सॉल्यूशन में ही तो निकाल, सही कर रहा था यार मैं पहले। P naught A minus P S upon P S is equal to N B by N A, है ना, बाद में तो मैं फिर प्योर का निकालता है ना, ये लगेगा। पी नॉट ए क्या 760 minus P S upon P S, सही है एकदम, is equal to N B क्या आएगा, एन बी, एन बी निकालने अलग से, सॉल्यूट का कितना आएगा 18 बाय 180, और एन ए क्या आ जाएगा बताओ जरा, 178.2 डिवाइडेड बाय 18, ठीक है यही आएगा। तो एन बी क्या है 18 बाय 180, मतलब क्या हो गया 0.1 डिवाइडेड बाय 178.2 बाय 18, ठीक है, तो 178.2 बाय 18, इससे आप चेक करके देखो जरा पीएस कितना आ रहा है, ये सही है, ठीक है, ठीक है, मैंने यहां पीएस ले लिया, मैंने यहां एनबी बाय एन ए कर दिया, आई को वन रख दिया, इससे निकाल के देख लो आप, आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है एकदम। पहले सही लगा रहे थे <laughs> फिर बाद में पता नहीं क्या सवाल में पूछ सोच लिया उल्टा सीधा, ठीक है। पीएस 760, अरे भाई पीएस 760, पीएस तो निकालना है भाई, तुम निकालो ना, पीएस निकालो, आएगा आंसर। अरे तुम कैलकुलेट करके देखो यार, 1.8 बाय 178.2 कितना आ जाएगा, लगभग लगभग 1/10 के आसपास आ जाएगा ना, ये तो 0.1 मतलब सही आएगा, ये आसपास आ जाएगा। देखो जरा चेक कर लो जल्दी फटाफट से कर लो। अरे यार नीचे 760 नहीं लिख रहा हूं, अरे फॉर्मूला है ये, ये एन बी वाई ने कर दिया। अगर तुम्हारी इच्छा है चलो 760 लिख लो, लो अगर तुम्हारी इच्छा है 760 लिखने की तो तुम फिर ये वाला फॉर्मूला लगाना कर लो ऐसा, इससे भी वही आएगा लगभग, ठीक है। अरे यार ये फॉर्मूले में नीचे पीएस है, ये देखो क्या है पीएस है, ये क्या है पी नॉट है, यहां क्या है एक्सबी, यहां एन बी वाई एन ए है, ठीक है, दोनों फॉर्मूले सही हैं। आपकी इच्छा है आप ये लगाओ तो 760 minus P S upon 760 is equal to mole fraction लगाना, अगर आपकी इच्छा है ये लगाओ तो आप ये लगाना, ठीक है, क्लियर है, अरे दोनों ही सही है यार, कहां कहां घूम रहे हो यार तुम भाई। तुम्हारा पी नॉट ए जो है, P naught A, P naught A जो है वो 760 है, पीएस थोड़ी 760 बोल रहा हूं यार, पता नहीं क्या सोच रहे हो तुम। <laughs> भाई ये दो फॉर्मूले ध्यान से नहीं दिख रहे हैं तुम्हें, यहां क्या लिखा है और यहां क्या लिखा है, गौर से नहीं देख पा रहे हो। यहां एक्स बी लिखा है, यहां एनबी बाय एनए लिखा है। फॉर्मूला एडिट कर दिया, क्या कर दिया, एडिट कर दिया। अरे बात तो सेम है, देखो अभी भी लिखे जा रहे हो भाई साहब, माफ कर दो मुझे, है ना भाई। ये पी नॉट ए लिखा है या पी एस लिखा तो पी एस ही लिखूंगा ना कि यहाँ 760 कर दूंगा मैं, चाहे ये फॉर्मूला लगाऊं चाहे ये, आंसर तो आएगा ना, इससे एग्जैक्ट आता है आंसर। ठीक है, क्लियर, एकदम क्लियर। आगे बढ़ूं, पता नहीं कहां घूम रहे हो यार, चलो ठीक, ये सामने फॉर्मूला लिखा है, इनमें से लगा लेना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो भाई अब मैं चलता हूं हेनरी लॉ पे। आ जरा हेनरी लॉ क्या कहता है। हेनरी लॉ ये कहता है at constant temperature the solubility of gas in liquid is directly proportional to the pressure. मतलब क्या बोला उन्होंने, solubility of gas in liquid क्या होगा, प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, इस तरीके से तुम लिखोगे। और ऐसा बोला गया अगर सॉल्युबिलिटी को तुम एक्सप्रेस करोगे किसमें, in terms of mole fraction, ध्यान देना, अगर सॉल्युबिलिटी को तुम in terms of mole fraction ले रहे हो, ठीक है, तो क्या लिखेंगे, partial pressure of gas in liquid. सुनना, गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करना है, किसको, गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करना है, is directly proportional to the mole fraction of gas in liquid. मतलब जो गैस को तुम लिक्विड में डिसॉल्व कर रहे हो उसका पार्शियल प्रेशर क्या होगा, क्या होगा, मोल फ्रैक्शन के प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, तो मैं यहां पर ऐसा लिखूंगा, partial pressure of the gas is directly proportional to क्या, mole fraction of the gas. ठीक है, ऐसा। और अगर प्रोपोर्शनलिटी हटाओगे तो एक कांस्टेंट आएगा। पहले तुम इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, फॉर्मूला बना लेते हैं। ठीक, आगे बढ़े, चलो बहुत बढ़िया, ध्यान से देखना जरा। मैंने क्या बोला, partial pressure of the gas, क्या बोला, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या, mole fraction of the gas. और यहां से प्रोपोर्शनलिटी हटाओ तो एक कांस्टेंट आता है क्या, K H, mole fraction of the gas in liquid. ठीक है, ये गैस इन लिक्विड की बातें चल रही है ना। के एच क्या होता है, Henry's law constant, Henry's law constant, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है और हर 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 गैस के लिए अलग अलग होता है। ठीक है, ध्यान रखना, डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर।
टेम्परेचर बढ़ाते हैं केएच बढ़ता है, ध्यान रखिएगा। और कभी आपसे सॉल्युबिलिटी का रिलेशन पूछ ले तो solubility is directly proportional to P by T होता है, ठीक है। अगर प्रेशर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और टेम्परेचर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी कम होगी। क्यों? अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो केएच बढ़ेगा, केएच बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये कहानी है। तो ये पी बाई टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, अगर आप इसको कांस्टेंट रखना चाहते हो तो डायरेक्टली ये हो गया, और इसको कांस्टेंट तो इन्वर्सली हो गया, ठीक है, ये कहानी है। क्लियर? आगे बढ़े, चलो भाई इसका एक सवाल कर लेते हैं, आपको अच्छा लगेगा, आया था अभी ताजा ताजा, कहां गया। चलो भाई सवाल को ध्यान से पढ़ो, आ जाओ जरा क्या कह रहे हैं। Which one of the following statement regarding Henry's law is not correct? Not पूछा है ना, regarding Henry's law is not correct. पहला पढ़ो, different gases have different KH, एकदम सही है, अलग अलग गैसेस का अलग अलग केएच होता है एट सेम टेम्परेचर, बिल्कुल सही बात है, ये करेक्ट है। Higher the value of KH at a given pressure, higher is the solubility of gas in liquid, ये गलत है भाई, टेम्परेचर ज्यादा केएच ज्यादा, सॉल्युबिलिटी कम, टेम्परेचर के इनवर्सली होता है, ठीक है, एक्सोथर्मिक होता है, आप ये समझ लो बस, है ना। तो बदलापुर आंसर आ जाएगा नॉट में। आगे पढ़ लो, the value of KH increases with increase of temperature, सही है। KH is function of nature of the gas, बिल्कुल सही है, गैस पे डिपेंड करता है और टेम्परेचर बढ़ाने में बढ़ता है, ठीक है। The partial pressure of gas in vapour phase is proportional to the mole fraction of gas in the solution, बिल्कुल सही है। अरे पार्शियल प्रेशर वेपर फेज वाले मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना, ठीक है। चलो भाई एक सवाल और इससे आया था, ये वाला कर लो, पढ़ लो जरा फटाफट से क्या कहना है। The Henry's law constant for solubility of N2 gas in water is this, ठीक है। The mole fraction of N2 in air is pointed. ध्यान सुनना, KH दे रखा है आपको, KH कितना दे रखा है, 10 की पावर 5 एटीएम दे रखा है KH, ठीक है। अगला देखो जरा क्या कह रहे हैं, mole fraction N2 in air, ध्यान रखना, mole fraction of N2 in air कितना है, 0.8, तो mole fraction of N2 in air 0.8, ठीक है, मैं उसको Y के फॉर्म में लिख रहा हूं, ठीक। The number of moles of N2 from air dissolve in 10 mole of water at 298 and 5 ATM pressure. एक काम करो, आपको 5 एटीएम प्रेशर दे रखा है, आपको मोल फ्रैक्शन दे रखा है, पार्शियल प्रेशर निकाल सकते हो N2 का, कैसे, ध्यान से देखो, पार्शियल प्रेशर ऑफ N2 क्या आ जाएगा, mole fraction, mole fraction into total pressure, ठीक है। मोल फ्रैक्शन कितना है, 0.8 इंटू टोटल प्रेशर कितना है, 5, कितना आ गया ये, 4 एटीएम, सही है एकदम। अब तुम हेनरीज लॉ लगा दो, क्या कह रहा है Henry's law, the pressure of the gas, ठीक है, is equal to K H, K H into mole fraction of the gas in liquid, ध्यान रखना गैस इन लिक्विड, ये पॉइंटेड मत पुट कर देना, गैस इन लिक्विड, ठीक है, ऐसा कहा गया है, ठीक। तो अब यहां पर पुट कर दो, अब आंसर आ जाएगा। प्रेशर ऑफ द गैस कितना ले लूं, 4 एटीएम, के एच कितना है, टेन की power five into mole fraction of the gas in liquid, मतलब मोल, अ, गैस तो एन टू है ना, तो moles of N two plus moles of water, ठीक है, मोल्स ऑफ वाटर, देख लो जरा एक बार, सही है, हम्म ठीक है। वाटर के मोल कितने हैं, दस हैं, दस के रेस्पेक्ट में मोल फ्रैक्शन इसका गैस का में पॉइंट एट था, तो तुम नेग्लेक्ट कर सकते हो इसको, तो आप क्या करो, इसको उड़ा दो, ठीक है, यहां दस ले लो, तो चार इज इक्वल टू टेन की पावर पांच into moles of N two dissolve in liquid divide by दस, ये टेन की पावर चार आ जाएगा, मोल्स ऑफ एन टू कितने आ गए, चार इंटू उस तरफ ले जाओगे टेन की पावर माइनस चार हो जाएगा, ठीक है। चेक कर लो जरा, है कोई ऑप्शन में, आगरा आंसर आ जाएगा, चेक करना जरा, आगरा आंसर आ जाएगा, एकदम सही है, क्लियर है। तो ये कहानी थी, ठीक, बाकी तो हो गए। अब आप कर लेना क्वेश्चन इसके, मैंने आपको फॉर्मूले वगैरह बताई दिए, ठीक है। चलो ये हो गया, ये हो गया, चलो सारा कंप्लीट हो गया अपना, थ्योरी और फॉर्मूले बता दिए मैंने, कुछ न्यूमेरिकल भी करा दिए आपको, ठीक है। कुछ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी के न्यूमेरिकल आप ट्राई करना। फॉर्मूले कौन से लगाने बता दिया मैंने, R L V P is equal to कौन सा लगाना है, P naught A minus P S upon P S, ध्यान रखना आप, देखो एक बार फिर सुन लो मुझसे आप लोग, ठीक है, नहीं तो पता नहीं क्या हरकतें करते हो आप। चाहे फॉर्मूला ये लगाओ, ध्यान से सुनना, आंसर लगभग सेम ही आएगा, चाहे आप ये फॉर्मूला लगाओ, ठीक है, एक्स बी वाला, इसको मैं एस फॉर्म में लिख देता हूं, आई के फॉर्म में, I into N B upon I into N B plus N A, चाहे आप ये लगाओ या आप ये लगाओ, बात बराबर है। सेकंड वाले से एग्जैक्ट आंसर आता है, इससे अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा, क्योंकि यहां आप नेग्लिजिबल करोगे ना कुछ ना कुछ, ठीक है। तो चाहे आप फॉर्मूला ये लगाओ चाहे ये लगाओ, लगभग सेम आंसर आएगा, ध्यान रखना, ठीक है, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक। चाहे ये लगाओ चाहे ये लगाओ, ये वाला मुझे पर्सनली पसंद है, क्योंकि यहां कोई रेशियो वगैरह ऐसा नहीं आता ना उधर, यहां इधर भी रेशियो उधर भी, तो थोड़ा सा कैलकुलेशन गंदी सी हो जाती है, तो यहां हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। आई इंटू एन भी हटा के एन लिख लेते हैं, ऐसा मतलब अप्रोक्सीमेट मान लेते हैं, बात बढ़िया है, बराबर है, ठीक है, क्लियर है एकदम। बाकी आप सारे क्वेश्चन ट्राई करना, आपसे बन जाएंगे। जाते जाते हम आपको एक बात कहना चाहते हैं, थैंक यू सो मच, आप यहां पर आए और आपने सॉल्यूशन चैप्टर का One Shot Revision किया, आई होप आपको अच्छा लगा होगा, ठीक। फॉर्मूले बस ध्यान रखना, फॉर्मूले ध्यान रखना, आई वाले कौन कौन से होते हैं वही लगाना, ठीक है, क्लियर है। ट्राई करना आप एक बार, ट्राई करना, क्वेश्चन ट्राई करना, बनेंगे भाई, कहां जाएंगे नहीं बनेंगे तो, ठीक है, क्लियर। चलो भाई बहुत बढ़िया, ओके, बस इतना काफी है। अभी आपकी फिर से क्लास है ना एक और, हाँ बेटा कंपटीशन वाला भी मेरी भी क्लास है, छह बजे आएंगे जरूर, एल्डिहाइड कीटोन पढ़ाएंगे, है ना, ठीक है, चलें फिर, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया।
सर एन की वैल्यू, अरे भाई तुम अभी भी एन की वैल्यू पूछ रहे हो। डिसोसिएशन में एन की वैल्यू होती है number of moles of product, association में रिएक्टेंट के, ठीक है। चलो फिर पीएस क्या है बेटा? पीएस है पंकज सर, अभी भी पगला रहे हो ना। चलो भाई शायरी सुनना पसंद करोगे क्या आज? चलो आज सुनाई देते हैं फिर, फटाफट से सुन लो फिर, क्या सुनना पसंद करोगे जल्दी बोल दो, बहुत दिन हो गए, थोड़ा सा मूड फ्रेश हो जाए तुम्हारा। हम्म, थोड़ा मोटिवेशनल वाला सुना दें क्या? थोड़ा मोटिवेशनल वाला सुना दें? चलो भाई थोड़ा सा सुन लो, मोटिवेशन वाला सुन लो। यूँ ठोकरों से निखार निखरती है शख्सियत यारों, यूँ ठोकरों से निखरती है शख्सियत यारों, जो कहीं गिरे नहीं उन्हें कहां आसमान की ऊंचाइयों का पता होता है। ठीक है, चलो भाई बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं फिर, तब तक के लिए ओके बाय।